नमस्कार दोस्तों, मैं हृदय मिश्रा आप सभी का स्वागत करता हूं Decode Exam के इस प्लेटफॉर्म पे। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई को बहुत ही बेहतर ढंग से कर रहे होंगे। देखिए, जैसा कि आप लोग को पता होगा कि जो है कोर्स लॉन्च हो चुका है, क्रैश कोर्स, और सारी चीज़ें आप लोग को ऑलरेडी पता होंगी। कई सारे लेक्चर्स आप लोगों ने ऑलरेडी देख रखा होगा, मेरे बारे में ऑलरेडी आप लोग परिचित होंगे, कोई इंट्रोडक्शन देने की आवश्यकता नहीं है। करंट अफेयर्स आप मेरा डेली मॉर्निंग में देखते ही देखते होंगे, वहां से आप काफ़ी कुछ रेडी कर सकते हैं। मैंने कई बार कहा है कि वहां से आप pre plus mains plus static and dynamic portion दोनों रेडी कर सकते हैं। आज से हम लोग जो क्लास स्टार्ट करेंगे वो एनवायरनमेंट की क्लास स्टार्ट करेंगे। और आपको मैं बता दूं कि दरअसल एनवायरनमेंट का सेक्शन आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण है। लोग इसको थोड़ा सा हल्के में लेते हैं, सोचते हैं कि बाद में कर लेंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। कुछ सेक्शन ऐसे होते हैं जहां पर अगर आप थोड़ा सा एफर्ट लगा देंगे तो वहां से आप 100% प्रश्नों को ठीक ढंग से कर ले जाएंगे। एक टॉपिक ऐसा है, एक विषय ऐसा है जहां पर आपको बहुत मोटी मोटी किताबें पढ़नी है, ठीक है, और एक है जहां पर कम कंटेंट पढ़ करके थोड़ा सा मेहनत करके अगर आप उस पर एफर्ट लगा दोगे तो वहां पर आप प्रदर्शन बेहतर कर पाओगे। और यही स्मार्ट तरीका होता है। ये नहीं कि आप इतनी मोटी किताबें पढ़ रहे हो, उसमें से प्रश्न आ रहा है 2 4 6 10 आ रहा है, और वो भी कहां से आ रहा है आपको पता नहीं है। तो बुद्धिमानी क्या होती है, मैंने कई बार आप लोगों से कहा होगा, अगर आपने पिछला मेरा वीडियो देखा होगा तो मैंने कई बार आपको बताया है कि तरीका क्या होता है कि आप कम पढ़िए और उसमें बेहतर प्रदर्शन करिए। ये एक स्मार्ट मेथड होता है, राइट। तो एनवायरनमेंट ही एक ऐसा सेक्शन है कि जहां से आप जो है अपने बढ़िया अपने नंबर्स को आप गेन कर सकते हैं, और इसके लिए जरूरी है कि आप प्रॉपर तरीके से आपको हर एक टॉपिक समझ में आए। और एनवायरनमेंट तो आप लोग को ऑलरेडी जो है आना भी चाहिए, because of आपको पता है कि जीवन एक जो है क्या है, अमूल्य धरोहर है अपने आप में, प्रकृति अमूल्य धरोहर है और हमें इसे बचाने का प्रयास करना चाहिए और इसके लिए हमें कुछ बेहतर कार्य भी करना चाहिए। तो आज से हम लोग क्लास के स्टार्ट करते हैं और उसके पहले हम लोग थोड़ा सा देखेंगे कि टॉपिक बेसिकली क्या क्या है, ठीक है। टॉपिक थंबनेल में देख पा रहे होंगे कि पारिस्थितिकी क्या है, ठीक है। इसके अलावा पारिस्थितिकी निकेत क्या है और पारिस्थितिकी पिरामिड क्या है। अब इन टॉपिक के अंदर हम लोग यानी कि इनके और कौन कौन से सब टॉपिक हैं वो हम लोग पढ़ेंगे। क्या क्या पढ़ेंगे इसको एक बार आप लोग थोड़ा सा सरसरी नजर से देख लीजिए। तो पहले हम लोग पढ़ेंगे क्या, पहले पढ़ेंगे कि पारिस्थितिकी क्या है, यानी कि what is ecology, बहुत सिंपल सा है, आपको पता होगा। फिर पारिस्थितिकी तंत्र क्या होता है या पारिस्थितिक तंत्र क्या होता है, यानी कि what is ecosystem, and then पारिस्थितिकीय निकेत क्या होता है, Ecological Niche जिसको बोलते हैं। इसके अलावा पारिस्थितिक पदचिन्ह क्या होता है, इकोलॉजिकल फुटप्रिंट क्या होता है। इसके अलावा पारिस्थितिक पिरामिड यानी कि Ecological Pyramid क्या होता है। जो 3 4 6 पॉइंट यहां पर दिए गए हैं, इन्हीं को हम लोग एक एक करके पढ़ेंगे। उसके पहले चूंकि एनवायरनमेंट की क्लास स्टार्ट हुई तो आपको यह पता होना चाहिए कि दरअसल जो पर्यावरण होता है वो क्या होता है। तो अगर मैं आपसे कहूं या पूछूं कि बताइए पर्यावरण क्या होता है, तो आप क्या जवाब देंगे? सिंपल सी बात है, बहुत सिंपल सी, आसान भाषा में अगर आप समझने का प्रयास करें कि जो कुछ आप जो है अपने आसपास देख रहे हैं, जो कुछ और जो कुछ आपके आसपास विद्यमान है वो किसका भाग है? वो पर्यावरण है, वो पर्यावरण का भाग है। इसको दूसरे पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम समझने का प्रयास करें तो क्या है शब्द, क्या है? पर्यावरण। क्या है? पर्यावरण, ठीक, यानी कि पर्यावरण that means परि प्लस आवरण। क्या? परि प्लस आवरण। परि मतलब एक तरीके से पृथ्वी, ठीक है, पृथ्वी, पृथ्वी प्लस आवरण, यानी कि पृथ्वी के चारों तरफ, ठीक है, जो भी आवरण है, जो कुछ आप देख रहे हैं, दैट्स क्या क्या एनवायरनमेंट, यानी कि पर्यावरण। बस इतनी सी बात है, पर्यावरण यही है। और पर्यावरण के लिए आपको बेहतर कार्य भी करना चाहिए। पर्यावरण के लिए आप लोग को पता होगा कि सारी चीजें की जाती हैं किस तरीके से, कई सारे प्रोग्राम पॉलिसीज चलाई जाती हैं, इनके लिए बेहतर कार्य किया जा रहा है ताकि सब चीजें क्या हो, बेहतर ढंग से चलती रहें, ठीक है। तो ये हो गया थोड़ा सा पर्यावरण के बारे में। अब हम आते हैं बेसिकली टॉपिक फर्स्ट आपका जो है, यानी कि पारिस्थितिकी क्या है, यानी कि what is ecology. तो इकोलॉजी के बारे में अगर आपसे कोई पूछे कि भाई साहब बताओ इकोलॉजी क्या होती है, तो बहुत आसान है इसको बताना, कोई इसमें रॉकेट साइंस नहीं है, ठीक है। तो क्या होता है कि जो आप पर्यावरण में जो कुछ देख रहे हो, ठीक है, यानी कि जो भी क्या जीव जंतु, क्या जो भी आप जीव जंतु देख रहे हो, क्या कोई भी जीव है, कोई जंतु है, ठीक है, कोई पौधा है, ठीक है, और इनका रिलेशन किसके साथ? वातावरण के साथ। किसके साथ? वातावरण के साथ, वातावरण के साथ है। इनका जो संबंध है या इनका जो अंतर संबंध है, क्या इनका जो अंतर संबंध है, इसी को क्या बोलेंगे? इसी को हम लोग सम्मिलित रूप से क्या बोलेंगे? इकोलॉजी बोलेंगे। क्या बोलेंगे? इकोलॉजी बोलेंगे, ठीक, बस इतनी सी बात है। यानी कि the relationship between plants, animals and their क्या एनवायरनमेंट है, ठीक है, वही क्या होगा वातावरण से उनका जो क्या होगा, जो रिलेशन होगा किसी भी जीव जंतु का, वो क्या होगा, जो अंतर संबंध होगा वही क्या होगा, इकोलॉजी होगा। तो अगर आप पीपीटी के माध्यम से देखें डेफिनेशन, अगर थोड़ा सा हम लोग सिस्टमैटिक देखें तो क्या होगा, ठीक है, कि बेसिकली क्या है, विज्ञान की एक क्या है, नवीन शाखा है, साइंस की एक नवीन शाखा है, एक न्यू ब्रांच है। आप फिजिक्स पढ़ते होंगे, आप केमिस्ट्री पढ़ते होंगे, आप और बाकी सेक्शन पढ़ते होंगे, तो ये भी क्या है, साइंस की अपने आप में क्या एक अलग तरीके से ब्रांच बनाई गई है, जिसको क्या बोलते हैं, इकोलॉजी बोलते हैं। और इस इकोलॉजी में क्या है, इस इकोलॉजी में हम लोग प्लांट्स, एनिमल्स और उनके रिलेशन को किसके साथ देखते हैं, मिला करके, पर्यावरण के साथ मिला करके देखते हैं, राइट। चलो, तो विज्ञान की यह एक नवीन शाखा है तथा यह उन नियमों से संबंधित है जो जीवन और उनके वातावरण के आपसी संबंधों का निर्धारण करती है। जीवन और उनके वातावरण, तो जीवन यानी कि जिसमें जीवन है, जीवन किसमें होगा, या तो प्लांट्स में होगा या तो जीव जंतुओं में होगा। तो जीव यानी कि जीवन, जीवन में जीव जंतु प्लस प्लांट्स दोनों आ जाएंगे, यानी कि जीव और प्लांट्स और उनका वातावरण के साथ में क्या संबंध, यही पॉइंट यहां पर लिखा है। इतनी बात समझ में आ गई। अब दूसरे पॉइंट अब इसको समझिए थोड़ा सा।
ये पूछता है आपसे एग्जाम में, ठीक है, कि जर्मन के जीव विज्ञानी कौन है? एच रिटर के द्वारा सर्वप्रथम पारिस्थितिकी या इकोलॉजी शब्द का क्या किया गया था, प्रयोग किया गया था। तो कई बार एग्जाम में पूछा गया है। और इसमें जो दूसरा फैक्ट है ये एग्जाम में आया है। अब इसको आप लोग तुरंत क्या कर लीजिएगा, नोट डाउन कर लीजिएगा फटाक से, फटाक से। क्या देखो वर्ष याद रखना है क्या, 1866, अर्थात वर्ष 1866 में, 18 जो है क्या 66 में हेकल का नाम इकोलॉजी शब्द के प्रथम प्रयोगकर्ता के रूप में उभरा। तो पूछ लेगा कि बताइए दरअसल इकोलॉजी का जो शब्द का इकोलॉजी जो शब्द है इसके प्रथम प्रयोगकर्ता के रूप में किसे जाना जाता है? तो हेकल को जाना जाता है। किस वर्ष में? 1866 में, 1866। तो ये नाम, हेकल का नाम और ये वर्ष जो है दोनों आपको याद रखना है। आपके एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है, इसलिए इसको नोट डाउन तुरंत कॉपी में आप लोग क्या करिएगा, कर लीजिएगा। ठीक, ये हो गया हमारा थोड़ा सा इकोलॉजी। हमने पहले पर्यावरण को समझ लिया, पर्यावरण क्या होता है, फिर हमने समझा इकोलॉजी क्या होता है, और अब एक टर्मिनोलॉजी और समझते हैं और उसके बारे में डिटेल्स में समझते हैं हम लोग कि क्या कुछ इसके बारे में दिया गया है, राइट। चलो देखो, अब है पारिस्थितिकी तंत्र। ये क्या होता है भाई साहब, पारिस्थितिकी तंत्र क्या होता है, जिसको हम लोग इंग्लिश में क्या बोलते हैं, Ecosystem बोलते हैं। क्या? Ecosystem. देखो Ecosystem में क्या होता है, Ecosystem में आपके बायोटिक कंपोनेंट, आपके अबायोटिक कंपोनेंट और अन्य, फिर उसके अलावा फिर और बहुत सारी चीजें जो है इसमें सम्मिलित होती हैं, यानी कुछ फिजिकल फैक्टर्स भी सम्मिलित होते हैं। जैसे कि एग्जांपल के लिए अगर हम दूसरे पॉइंट ऑफ व्यू से आपको समझाएं, ठीक है, आप कहीं पर रह रहे हो, अगर आप एक सिंपल से एक घर में रह रहे हो, ठीक है, क्या है, एक घर में रह रहे हो आप, एक छोटा सा क्या है, सुंदर सा क्या है, ये घर है, ठीक, और यहां पे आप क्या कर रहे हो, रह रहे हो, ठीक है। तो इस घर में क्या होगा, सिंपल सी बात है, आपके पिता होंगे, आपके पिताजी होंगे, ठीक है। आप इसको थोड़ा सा ऐसे समझो, ठीक, एक नॉर्मल घर है, ठीक, आप इसको समझो ऐसे, जस्ट लाइक this. ये एक बार अच्छा सा क्या है, घर है बढ़िया सा, ठीक है, गेट वोट लगा हुआ है इसमें, ठीक, इधर बाहर नदी वदी सब बह रही है बढ़िया तरीके से, रास्ता जा रहा है सुंदर सा, इधर पहाड़ वगैरह सब कुछ है, ठीक है, चिड़िया भी उड़ रही है, प्लांट्स भी है, सब कुछ है, एक बढ़िया सा माहौल यहाँ पर बना हुआ है, ठीक। देखो अब ये घर है, अब सिर्फ इतने में आप देखो, इतने में, ठीक है, इस घर में क्या होगा, आपके पिताजी होंगे, ठीक, आपकी प्लस माताजी होंगी, ठीक, प्लस आप होंगे स्वयं होंगे, यानी कि पुत्र होंगे, पिता पुत्र मतलब पुत्र प्लस पुत्री होंगे। अब देखो ये क्या है, ये अगर हम इसको आसान भाषा में समझें तो ये अपने आप एक Ecosystem है अपने आप में, कि सोर्स कौन है आपके खर्चे का, यहां पर कौन घर चला रहा है, तो ये हो गया पिताजी आपके चला रहे हैं, सोर्स है आपके, ठीक है, इकोनॉमी के।
इसके अलावा माता पिता दोनों को सम्मिलित कर सकते हैं। फिर आपके अलग अलग कारक और इसमें होंगे, कई सारी चीजें और होंगी जिसके माध्यम से पूरा का पूरा जो सिस्टम आपके घर का चल रहा होगा। इसमें से अगर फॉर एग्जांपल पिताजी की नौकरी छूट जाती है या कुछ ऐसा हो जाता है तो क्या होगा, दिक्कत हो जाती होगी। या दो लोग कमा रहे हैं उनमें से एक की जॉब छूट जाती है या कोई एक्सपायर हो जाता है, ठीक है, कोई नहीं रहता है घर में, तो क्या होगा, पूरा घर क्या होता है, डिस्टर्ब हो जाता है, ठीक है। यानी कि अपने घर में आपका एक क्या है, एक प्रॉपर तरीके से एक Ecosystem बना हुआ है, ठीक। ठीक उसी प्रकार से प्रकृति में भी Ecosystem होता है। प्रकृति में भी क्या जीव और जंतु होते हैं, पेड़ पौधे होते हैं, उनका अपना एक तंत्र होता है। उस तंत्र के अनुसार क्या है, वो काम करते हैं। उनकी एक क्या होती है, फूड चैन होती है, यानी कि सब एक दूसरे पर क्या होते हैं, आश्रित होते हैं। अगर उनमें से कोई नहीं रहता है तो दिक्कत हो जाती है। तो अगर थोड़ा सा हम लोग फूड चैन की बात करें, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, खाद्य श्रृंखला बोलते हैं, इसके बारे में अगर हम लोग थोड़ा सा बात कर रहे हैं तो आपको समझ में आएगा कि क्या कैसे चीजें चलती हैं, ठीक है। थोड़ा सा हम लोग देखते हैं, जैसे कि अगर ग्रासलैंड Ecosystem है, अगर घास पारिस्थितिकी तंत्र की बात करते हैं या सिंपल जमीन की बात करते हैं आप, तो पहले क्या होगी, घास होगा। सिंपल सी बात है, क्या होगा, घास होगा। अब देखो इस घास को खाने वाला कौन होगा, सिंपल सी बात है, कोई भी क्या होगा, शाकाहारी जो लोग होंगे वो होंगे, यानी कि कीड़े मकोड़े, टिड्डे होंगे, कीड़े मकोड़े होंगे, क्या कीड़े मकोड़े या टिड्डा मान लीजिए, ठीक है, टिड्डा हो। अब इस टिड्डा को भी कौन खाएगा, इसको भी कौन खाएगा, ये इनकी डिपेंडेंसी किसके ऊपर होगी, फटाफट सोच के बताओ। प्रश्न आया है आपके एग्जाम में ये फूड चेन वाला, इसलिए मैं आपसे पूछ रहा हूं, बताओ ऑप्शंस में क्या होगा। इस टिड्डे को कोई बर्ड्स खाएंगे, चिड़िया खाएंगी, क्या कौन खाएगा, चिड़िया खाएंगी। और फिर इसको कोई सांप खाएगा, सांप को फिर कौन खाएगा, बाज या चील खाएगी, ठीक। अब देखो, यानी कि एक घास है, घास को कौन खाएगा, कीड़ा और टिड्डा खाएगा, इसको फिर चिड़िया खाएगी, चिड़िया को सांप खाएगा, सांप को बाज खाएगा। ये क्या होगा, ये एक श्रृंखला है, एक ये फूड चेन है। क्या है ये, फूड चेन है, ठीक है, अपने आप में ये, और ये अपने आप में क्या है, Ecosystem है, ठीक है। और यहां पर सोर्स ऑफ एनर्जी कौन है, सन है। तो यहां से जो है एनर्जी आई, ये उत्पादक हो जाएंगे, फिर उसके बाद ये हर्बीवोरस हो जाएंगे, शाकाहारी, फिर जो है सेकेंडरी कंज्यूमर, फिर टर्सरी कंज्यूमर, ठीक है। यानी कि पहले फिर शाकाहारी, फिर मांसाहारी, फिर टॉप मांसाहारी, यानी कि टॉप कार्निवोरस। तो ये फूड चेन भी चलती रहेगी और ये अपने आप में एक Ecosystem भी डेवलप हो जाएगा, यानी कि सब एक दूसरे पर आश्रित हैं। कहीं अगर कोई डिस्टर्बेंस होता है बीच में तो ये Ecosystem जो फूड चेन है ये डिस्टर्ब होगी, ये Ecosystem क्या होगा, डिस्टर्ब होगा। ठीक उसी प्रकार से जिस प्रकार से घर में पिता क्या है, सोर्स ऑफ इनकम है, या इस तरीके से इसको मान लीजिए सन है, तो ये क्या है अपने आप में सूरज है, इस पर डिपेंडेंसी सबकी बनी हुई है। अगर बीच में कोई भी डिसबैलेंस करता है तो कहीं ना कहीं दिक्कत होगी। अगर फॉर एग्जांपल बेटा अगर एक्सपायर हो गया है घर में तो भी दिक्कत हो जाती है, पूरा घर डिसबैलेंस हो जाता है, दिक्कतें हो जाती हैं। ठीक उसी प्रकार से नेचर में भी कुछ ऐसा ही होता है, यानी कि सब कुछ डिपेंडेंसी एक दूसरे के ऊपर बनी हुई है और जो है सब एक दूसरे पर आश्रित हैं। बीच में कोई भी एक्सटेंट हो जाता है, बीच में अगर कोई टूट जाता है, ब्रेक हो जाती है चैन, तो क्या होता है, पूरा का पूरा पारिस्थितिकी तंत्र जो होता है वो डिस्टर्ब हो जाता है। जैसे कि ये हमने आपको क्या सामने बनाया, ये हमने नदी बनाया। अब ये क्या है, नदी बनाया हमने, या पॉन्ड Ecosystem इसको बोल लीजिए, या रिवर Ecosystem बोल लीजिए। यहां पर एक Ecosystem अपने आप में काम करेगा। अगर ये ग्रास है, यहां पर ग्रास Ecosystem काम करेगा, ठीक है। इस तरीके से अलग अलग Ecosystem होते हैं। जैसे यहां पर जो है उत्पादक होंगे, उत्पादक कौन होंगे, उत्पादक आपके छोटे छोटे क्या होंगे, जो फाइटोप्लैंक्टन्स होंगे, डायटम्स होंगे, वो होंगे। उसके अलावा फिर और अन्य जीव होंगे, उसके ऊपर फिर और मांसाहारी होंगे। इस तरीके से सिस्टम पूरा चलता है। तो कहने का मतलब यह है कि पारिस्थितिकी तंत्र में हर जीव दूसरे पर क्या होता है, डिपेंड होता है। सोर्स ऑफ एनर्जी कौन होता है, सूर्य होता है। उसके बाद फिर उत्पादक यानी कि जो ग्रीन प्लांट्स होते हैं, ग्रीन प्लांट्स के बाद फिर उस पर शाकाहारी जीव आश्रित होते हैं, फिर उसके बाद उस पर जो है प्राइमरी कंज्यूमर, फिर सेकेंडरी, फिर टर्सरी, इस तरीके से चीजें होती हैं। आइए हम इसको आगे से समझने का प्रयास करते हैं। हमने जस्ट आपको एग्जाम्पल बताया कि दरअसल जो पारिस्थितिकी तंत्र होता है वो किस प्रकार होता है, छोटा सा। इसके अलावा अब थोड़ा सा हम लोग इसको अलग वे में देखने का प्रयास करते हैं। देखो परिभाषा जरा देखिए पहले क्या लिखा हुआ है कि पर्यावरण के सभी जीवीय, ठीक, क्या जीवीय और निर्जीव घटकों, जीवीय को क्या बोलेंगे हम, जीवीय को बोलेंगे बायोटिक, क्या बोलेंगे इसको, बायोटिक, बायोटिक। और निर्जीव को बोल दीजिए अबायोटिक, बोल दीजिए अबायोटिक यानी कि अजैविक घटकों के समाकलन यानी कि इंटीग्रेशन से बना तंत्र क्या कहलाएगा, पारिस्थितिकी तंत्र कहलाएगा। देखो जैसे कि फॉर एग्जांपल ये है अपना, ठीक है। अब देखो यहां पर क्या है, ये एक पारिस्थितिकी तंत्र है, ठीक है। यहां पर क्या होगा, बायोटिक और अबायोटिक कंपोनेंट दोनों होगा। मतलब कि यहां पर जो है बायोटिक, अब बायोटिक में क्या होगा पहले इसको समझ लो थोड़ा सा। जैसे बायोटिक है, बायोटिक कंपोनेंट है, ठीक, बायोटिक और plus abiotic component, abiotic, abiotic, biotic मतलब बायो, और बायो मतलब क्या, जीवन, क्या जीवन, यानी कि जिसमें जीवन है। तो जिसमें जीवन किसमें होगा, सिंपल सी बात है, जीवन किसमें होगा, जीवन होगा आपके पेड़ पौधों में होगा, जीव जंतु में होगा। तो जीव जंतु प्लस पेड़ पौधे और अबायोटिक कंपोनेंट यानी कि जिसमें जीवन नहीं है, तो जीवन किसमें नहीं होगा, सिंपल सी बात है, इसमें मिट्टी भी आ जाएगा, गैसेस भी आ जाएंगी, ऑर्गेनिक और अगर जो है इनऑर्गेनिक यानी कि अकार्बनिक कंपोनेंट भी आ जाएंगे। तो ये बायोटिक और अबायोटिक कंपोनेंट का सम्मिलित रूप क्या होता है, पारिस्थितिक तंत्र होता है। यानी कि जिसमें जीव जंतु भी आएंगे, यानी कि सजीव भी आएंगे, निर्जीव भी आएंगे, कुछ भौतिक चीजें भी आएंगी। भौतिक चीजों में जैसे आपका प्रकाश हो गया, तापमान हो गया, ये सब भी चीजें आएंगी। तो सबका सम्मिलित रूप क्या कहलाएगा, पारिस्थितिक तंत्र कहलाएगा। ठीक, यही बातें जो है यहां पर लिखी हुई हैं कि पर्यावरण के सभी जीवीय और निर्जीव घटकों के समाकलन यानी कि इनके इंटीग्रेशन से बना तंत्र क्या कहलाएगा, पारिस्थितिकी तंत्र कहलाएगा। राइट। देखो अब इसमें एक फैक्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट है भाई साहब, क्या कि पारिस्थितिकी तंत्र का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था, एजी टैंसले ने 1935 में किया था। कई बार ये आपकी परीक्षा में प्रश्न पूछा है, तो आपको तुरंत जो है इसका उत्तर दे देना है कि भाई साहब क्या है इसका सही आंसर, यानी कि जो Ecosystem है आपका, ठीक है, पारिस्थितिकी जो तंत्र है, प्रयोग किसने किया? एजी टेंसले ने। कब किया? 1935 में किया। बात इतनी समझ में आ गई आपके, यानी कि आपको ये पता लग गया कि दरअसल Ecosystem क्या होता है और Ecosystem का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? एजी टेंसले ने किया था, 1935 में किया था। इतनी बात समझ में आ गई। और पारिस्थितिकी तंत्र में क्या होता है? बायोटिक और अबायोटिक कंपोनेंट होते हैं। बायोटिक कंपोनेंट क्या? जिसमें जीवन होता है। जीवन किसमें होगा? जीव जंतुओं में होगा, पेड़ पौधे में होगा। प्लस अबायोटिक कंपोनेंट यानी कि जिसमें जीवन नहीं होता है, तो जीवन किसमें नहीं होगा? मिट्टी में नहीं होगा, गैसेस में नहीं होगा, कुछ अन्य पदार्थ होंगे उसमें नहीं होगा। तो इनके सम्मिलित रूप से जो तंत्र बनता है उसी को क्या कहेंगे? पारिस्थितिकी तंत्र कहेंगे, जैसा कि आप लोग यहां पर देख पा रहे होंगे। ठीक, चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। अच्छा, इसमें एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूं। अगर मैं आपसे पूछूं कि एक जो Ecosystem होता है, एक जो पारिस्थितिकी तंत्र होता है, वो छोटा से छोटा कितना हो सकता है, बड़ा से बड़ा कितना हो सकता है, तो आप प्रश्न क्या देंगे, उत्तर क्या देंगे इसका? देखो, पारिस्थितिकी तंत्र की अगर हम बात करें, ठीक है, तो बड़ा से बड़ा अगर पारिस्थितिकी तंत्र बात करें तो होल अर्थ यानी कि पूरी पृथ्वी अपने आप में क्या है? सबसे बड़ा पारिस्थितिकी तंत्र है। पूरी पृथ्वी अपने आप में पारिस्थितिकी तंत्र है, इकोलॉजी जो है ये क्या कहते हैं, ये Ecosystem है अपने आप में, ठीक है। और अगर कोई पूछे कि सबसे छोटा साइज Ecosystem का क्या होता है, तो उसको आप अगर कहें कि एक छोटा सा अगर कोई बिंदी यहां पर ऐसा रख दे, छोटा सा नॉर्मल, ठीक है, इतने में भी, इस एरिया में भी अपने आप में एक Ecosystem डेवलप है, क्योंकि यहां पर भी अलग अलग छोटे छोटे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स प्रेजेंट होते हैं, अलग अलग चीजें प्रेजेंट होती हैं। यानी कि एक छोटे से बिंदु के अगर मैं छोटे से बिंदी भी रख दूं तो वो भी अपने आप में एक जगह पर क्या होगा, अपना एक Ecosystem होगा, ठीक है। हर जगह का अपना एक Ecosystem होता है, और यानी कि छोटा छोटा Ecosystem कोई भी छोटा सा स्थान हो सकता है, और बड़े से बड़े में पूरी पृथ्वी जो है आपकी क्या है, अपने आप में एक Ecosystem के रूप में कार्य करती है, राइट। तो आप लोग को पता होगा। और उसमें से कोई चीज अगर डिस्टर्बेंस होती है, डिस्टर्ब होती है, तो आप लोग को पता होगा फिर क्या होता है, फिर वही बात होती है जो आप जो है अलग अलग रूपों में देख पा रहे होंगे, जिस तरीके से आजकल ग्लोबल वार्मिंग या ओजोन डिप्लीशन या अन्य चीजें सामने आपको देखने को मिलती हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब देखो इसमें दो चीजें और आ रही हैं आपके सामने। अब Ecosystem आपने समझ लिया कि भाई साहब Ecosystem क्या होता है। अब एक महत्वपूर्ण चीज इसमें यह आती है कि टाइप्स ऑफ Ecosystem, आखिर Ecosystem जो होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं, ये जानना आपके लिए क्या है, जरूरी है। और इसको समझने का प्रयास करते हैं कि दरअसल जो Ecosystem होता है कितने प्रकार का होता है। देखो सबसे पहले देखो दो ही प्रकार का Ecosystem होगा, ठीक है। Ecosystem एक क्या होगा, एक होगा आपका क्या, प्राकृतिक, ठीक, और दूसरा क्या होगा, दूसरा हो गया सिंपल सी बात है कृत्रिम होगा, इसमें तो कोई दिक्कत तो है नहीं आपको।
कृत्रिम Ecosystem, ठीक। प्राकृतिक यानी कि जो नेचर में अपने आप ऑटोमेटिक है, और कृत्रिम Ecosystem यानी कि कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र जिसको मनुष्य ने, ह्यूमन ने बनाया हुआ है, अपने अपने चीजों से बनाया हुआ है, ठीक है, ये हो गया। अब प्राकृतिक Ecosystem में जैसे कि ऑटोमेटिक कोई चीज बनी हुई है, जैसे कोई पहाड़ हो गया बड़ा सा, कोई नदी हो गई, ठीक है, सिंपल सी बात है भाई, नदी तो आएगा इसमें और क्या आएगा, नदी हो गया अपने आप में जो है, समुद्र हो गया, ठीक है, या ग्रासलैंड हो गया अपने आप में, ये सब क्या है, नेचुरल है। ऑटोमेटिक फॉरेस्ट हो गया, ये सब क्या है, ऑटोमेटिक बना हुआ है, इसमें मनुष्य ने इसको नहीं बनाया कुछ, सब ये जो है ऑटोमेटिक बन गया अपने आप में, ठीक है। तो ये प्राकृतिक जो है पारिस्थितिक तंत्र के रूप में आएगा। अब देखो इसमें, इसको हम प्राकृतिक वाले को हम लोग दो पार्ट में क्या कर सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं। एक किसमें, एक हम इसको डिवाइड कर सकते हैं किसमें, स्थलीय पारिस्थितिक तंत्र में, किसमें, स्थलीय में, और दूसरा किसमें, दूसरा हम लोग डिवाइड कर सकते हैं किसको, जलीय पारिस्थितिक तंत्र में, किसमें, जलीय में, ठीक है। तो स्थलीय में जो जो जमीन पर होंगे आपके पारिस्थितिक तंत्र, वो सारे के सारे स्थलीय पारिस्थितिक तंत्र में आएंगे, सिंपल सी बात है। जैसे कि आपका क्या हो गया, आपका जैसे कि इसमें जो घास पारिस्थितिक तंत्र हो गया वो भी आ जाएगा इसमें, ठीक, जो आपका फॉरेस्ट Ecosystem है वो भी इसमें आ जाएगा, सिंपल सी बात है। और जो मरुस्थल वगैरह है, डेजर्ट है, मरुस्थल, वो भी जो है इसी में आ जाएगा। तो ये सब क्या आ जाएंगे, स्थलीय पारिस्थितिक तंत्र के भाग हैं अलग अलग, ठीक। और अगर हम जलीय पारिस्थितिक तंत्र की बात करें कि दरअसल जलीय पारिस्थितिक जो तंत्र होता है वो क्या होता है, तो जो वाटर बॉडीज आपकी होती हैं, जहां जहां पर जल होगा वो जलीय पारिस्थितिक तंत्र होंगे। लेकिन हम चाहें तो इसको भी दरअसल हम दो पार्ट में क्या कर सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं। एक क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा आपका अलवणीय जल, क्या, इसको दो पार्ट में डिवाइड कर दीजिए, एक हो जाएगा अलवणीय जल, अलवणीय जल, ठीक, और दूसरा क्या हो जाएगा, दूसरा बेसिकली आप क्या हो जाएगा, समुद्री हो जाएगा, समुद्री। अब देखो अलवणीय जल को आप चाहो तो दो पार्ट में और डिवाइड कर सकते हो भाई साहब इसको। और यहां से एक प्रश्न आता है आपका, एक आता है आपका लेंटिक वाटर बॉडी, क्या, lentic, LENTIC, lentic water body हो जाएगा, और दूसरा हो जाएगा आपका लोटिक। अब देखो ये लेंटिक वाटर बॉडी क्या होती है और लोटिक वाटर बॉडी क्या होती है, ये आपके एग्जाम में पूछा गया है, ध्यान रख लीजिएगा एग्जाम्पल के लिए। तो एक इसको याद कर रखिएगा, अगर आपसे पूछे कि लोटिक वाटर बॉडी क्या होती है, ठीक है, तो लोटिक मतलब जो वाटर बॉडी क्या है, बह रही है, बहता हुआ जो जल है वो Ecosystem. तो बहता कौन है, नदी हो गई आपकी, ठीक है, नदी जो होगी वो आपके जो है किसमें आएगी, लोटिक वाटर बॉडी में आएगी, ध्यान रखिएगा। और जो लेंटिक है, लेंटिक यानी कि जो स्थिर जल है, जो रुका हुआ जल है, तो रुका हुआ जल कौन सा होता है, रुका हुआ जल जैसे पॉन्ड है आपका, तालाब है। तो अगर लेंटिक वाटर बॉडी की बात करेंगे तो हम इसमें तालाब को रखेंगे क्योंकि स्थिर जल है, रुका हुआ है, लेंटिक वाटर बॉडी है, यानी कि लेंटिक यानी कि जो है जो पॉन्ड Ecosystem है वो किसका एग्जाम्पल है, वो अलवणीय जल में लेंटिक Ecosystem का। दूसरा लोटिक वाटर, लोटिक मतलब लोट रहा है, गांव में अगर आपने सुना होगा लोटिक, लोट रहे हो मतलब ऐसे आपने देखा ना बच्चे जब गांव में रहते हैं तो क्या करते हैं, किसी चीज की जिद करते हैं तो वो एकदम जमीन में क्या करते हैं, एकदम घूमने लगेंगे, एकदम योगा करने लगेंगे, है ना, लोटने लगेंगे। लोटना मतलब स्थिर नहीं है, वो कांस्टेंट नहीं है, वो एकदम भाग रहे हैं इधर, कभी इधर मम्मी हमको ये दे दो, पापा हमको ये दे दो, हमको कार दिला दो, ये दिला दो, वो दिला दो, लोट रहे हैं अपने आप में, लोट रहे हैं मतलब चल रहे हैं, मूव कर रहे हैं एक तरीके से। तो लोटिंग मतलब जो बहता जल है, ठीक है, जैसे कि नदी वगैरह हो गया, तो ये इसमें आ जाएगा। तो ये पूछा आपके एग्जाम में, लेंटिक और लोटिक आपको पता होना चाहिए। दूसरा समुद्री जो आएगा, समुद्री Ecosystem, इसमें आपको पता है बेसिकली आपके समुद्र आ जाएंगे, सागर आ जाएंगे, सागर और जो आपके एस्चुरीज होती हैं, सागर आपका हो जाएगा और जो एस्चुरीज आपकी होती है वो इसमें आ जाएंगे, ठीक है, एस्चुरीज। बस ये प्राकृतिक में हो जाएगा। यानी कि Ecosystem दो प्रकार के, एक प्राकृतिक एक कृत्रिम। प्राकृतिक में जो है यानी कि जो ऑटोमेटिक प्रकृति नेचर ने बनाया हुआ है, इसको दो भाग में डिवाइड करेंगे, एक स्थलीय एक जलीय। स्थलीय पारिस्थितिक तंत्र में घास पारिस्थितिक तंत्र आपका आ जाएगा और फॉरेस्ट आ जाएगा, मरुस्थल यानी कि डेजर्ट आ जाएगा, डेजर्ट Ecosystem. और फिर इसी को हम दूसरे पार्ट में डिवाइड कर देंगे जलीय में। तो जलीय में जलीय को भी हम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, एक जलीय में हम डिवाइड करेंगे अलवणीय जल और दूसरे को समुद्री जल, ठीक है। अलवणीय जल जिसमें दरअसल लवण नहीं होता है, ठीक है, तो इसको भी हम फिर अलवणीय जल को भी हम दो पार्ट में डिवाइड कर देंगे, एक लेंटिक वाटर बॉडी यानी कि लेंटिक जो Ecosystem होगा उसमें, और एक लोटिक में। लोटिक में क्या होगा, जो लोट रहा है अर्थात जो मूव कर रहा है, जैसे कि रिवर Ecosystem हो गया, नदी पारिस्थितिक तंत्र हो गया। एक लेंटिक यानी कि जो स्थिर है, स्थिर यानी कि जहां पर पानी जो मूव ऑन नहीं कर रहा है, जो कि स्थिर है, कांस्टेंट है, जैसे कि तालाब Ecosystem, ठीक है। अच्छा, एक बात और याद आ गई कि पानी जो होता है अगर कहीं पर स्थिर रहता है, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा कि अगर कोई वाटर बॉडी स्थिर है तो वो जल्दी क्या होता है, उसमें प्रदूषण जल्दी हो जाता है, ठीक है, आप लोग को पता होगा उसमें एल्गी बढ़ने लगती है। लेकिन जो वाटर बॉडी रन कर रही है, चल रही है, ठीक है, उसमें क्या है, बहाव है, जो पानी बह रहा है, इसमें दरअसल क्या होगा, इसमें प्रदूषण बहुत कम होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। लेकिन जो वाटर बॉडी क्या है, रुकी हुई है, वहां पर प्रदूषण यानी कि वो वाटर बॉडी प्रदूषित ज्यादा होती है। ये भी पॉइंट आपको याद रखना है, हो सकता है आपके एग्जाम में कभी पूछ ले। ओके, चलो, तो ये प्राकृतिक हो गया Ecosystem. कृत्रिम Ecosystem में क्या होगा भाई साहब, ये बताओ। कृत्रिम Ecosystem जिसको मनुष्य ने बनाया है, तो दो एग्जाम्पल बहुत सुंदर आपके परीक्षा में पूछे जाते हैं। कौन कौन से दो एग्जाम्पल? एक पूछा जाता है आपके धान का खेत, क्या धान का खेत, और दूसरा पूछा जाता है क्या एक्वेरियम, क्या एक्वेरियम।
दोनों ही आपने देखा होगा, ठीक है। धान का खेत ऑलरेडी मनुष्य ही बनाता है, आप लोग को पता होगा, अगर गांव से बिलोंग करते होंगे तो आप उसके पूरे Ecosystem को देखते होंगे। और एक्वेरियम, एक्वेरियम भी पता होगा, जिसमें एक बड़ा सा बॉक्स होता है, आपको पता होगा। क्या होता है इसमें, एक बड़ा सा क्या होता है, बॉक्स होता है, उसमें बहुत सारे पानी, इसमें पानी भरा होता है, मछली होती है बहुत सारी, खाने के लिए सामान होता है, अन्य कोई आर्टिफिशियल प्लांट्स लगाए जाते हैं, ठीक है, एनर्जी के लिए और बाकी चीजें होती हैं, ऑक्सीजन के लिए सब कुछ होता है। तो यानी कि एक प्रॉपर Ecosystem हमने एक जार में, एक एक्वेरियम में हमने क्या किया, बना दिया, तो वह Ecosystem इसमें हो जाएगा। ये हो गया आपका कृत्रिम Ecosystem, ठीक है। बात इतनी समझ में आ गई। ये था टाइप्स ऑफ Ecosystem. क्या टाइप्स ऑफ Ecosystem, क्या टाइप्स ऑफ Ecosystem, ठीक। ये हमने यहां पर थोड़ा सा देखा। अब हम इसको थोड़ा सा पीपीटी के माध्यम से समझने का प्रयास करते हैं। चलो <clears throat> ठीक है, चलो देखो, प्राकृतिक यानी कि पारिस्थितिकी तंत्र के प्रकार, पहला क्या हो जाएगा, प्राकृतिक पारिस्थितिक तंत्र, यानी कि ये प्राकृतिक अवस्था में बिना मानवीय विघ्न के, यानी कि बिना मानव के इंटरफेरेंस के जो है क्या होते हैं, अपने आप संचालित होते हैं। कौन? प्राकृतिक पारिस्थितिक तंत्र। इसमें ह्यूमन का, मानव का कोई रोल या कोई इंटरफेरेंस इसमें नहीं होता है, एक बात, ठीक है। यानी कि ये मानवीय विघ्न के अपने आप क्या होते हैं, संचालित होते हैं। इन्हें निम्नलिखित प्रकार से विभाजित किया जा सकता है, जैसा कि हमने आपको बताया। पहला क्या, स्थलीय, और स्थलीय में जैसे क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा, घास स्थल हो जाएगा, ठीक है। और बाकी चाहे तो आप इसमें क्या कर सकते हैं, इसको मरुस्थल भी इसमें ऐड ऑन कर सकते हैं, प्लस मरुस्थल, ठीक। और अब देखो इसके अलावा फिर क्या हो जाएगा, जलीय, एक तो स्थलीय, फिर क्या हो जाएगा जलीय, और जलीय को भी हमने दो प्रकार में डिवाइड किया था, आपको पता होगा, ठीक है। जलीय को एक अलवण जल हमने आपको बताया, ठीक है, यानी कि फ्रेश वाटर बॉडी जो होगी आपकी, है ना, तो उसमें क्या हो जाएगा, उसमें होगा आपका इसके अंतर्गत सरित, यानी कि जो लोटिक होगा जैसे कि नदी, ठीक, और स्थिर जलीय जिसमें लेंटिक यानी कि जो वाटर बॉडी क्या है, स्थिर है, जैसे कि तालाब, ये हो जाएगा। और फिर बी वाले में क्या हो जाएगा, बी वाले में फिर डिवाइड हो जाएगा आपका क्या, समुद्री, जैसा कि हमने आपको यहां पर देखो बताया हुआ था, ये देखो, ठीक है, यहां पर देख पा रहे होंगे, ये समुद्री हो गया आपका। और समुद्री में क्या आ जाएगा, इसके अंतर्गत गहरी काय जैसे कि सागर हो गया, ठीक है, छिछले जैसे समुद्र, या ज्वारान्मुख यानी कि जिसको हम लोग एस्चुरीज बोलते हैं, इत्यादि हो सकते हैं। ये सारे पॉइंट्स आप लोग चाहें तो इसको वीडियो पॉज करके इसको आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा। बहुत आसान शब्दों में हमने इसको आपके लिए बना दिया है। हो सकता है आपके एग्जाम में पारिस्थितिक तंत्र क्या होता है ऐसा मुख्य परीक्षा में प्रश्न पूछ ले, आपको पता होना चाहिए। ये सारी चीजें आपके एग्जाम में एक एक फैक्ट पूछ सकते हैं कि लेंटिक वाटर बॉडी क्या होती है, वाटर बॉडी लोटिक क्या होती है, प्राकृतिक पारिस्थितिक तंत्र में क्या आएगा, कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र में क्या आएगा। जैसा कि अभी हमने आपको बताया कि ये दोनों प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, धान का खेत और एक्वेरियम। प्रश्न यह भी पूछा जाता है कि सबसे बड़ा पारिस्थितिक तंत्र क्या हो सकता है, आपके एग्जाम्पल जो है आपके ऑब्जेक्टिव फॉर्म में प्रश्न पूछ सकता है। तो आपको छोटी छोटी चीजें जो है आपको पता होनी चाहिए एग्जैक्ट, राइट। चलो ये हो गया समुद्री। अब देखो आगे क्या देख आएगा, अब आएगा कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र। इसमें क्या होता है, इसमें बेसिकली धान का खेत होता है, एक्वेरियम होता है, और बाकी जो चीजें यहां पर आप देख पा रहे होंगे ये सारी के सारी क्या एक्वेरियम बना दिया हमने, गार्डन बना दिया अपने आप में, क्रॉप फील्ड बना दिया, जू बना दिया, क्या है कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र के क्या है उदाहरण है बेसिकली। ठीक है, ये बात समझ में आ गई आपके। चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखो पारिस्थितिक तंत्र की संरचना, स्ट्रक्चर ऑफ Ecosystem, ये भी क्या है अपने आप में थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। हालांकि हमने इसके बारे में थोड़ा सा भी आपको एक हल्का सा जो है टिप दिया, बताया हमने कि इसमें क्या कुछ होता है, लेकिन आपको डिटेल्स में पता होना चाहिए कि दरअसल जो स्ट्रक्चर होता है Ecosystem का वो कैसे होता है। Ecosystem में पहली बात तो दो चीजें काम करती हैं, एक अबायोटिक कंपोनेंट होता है, या इसको आप चाहें तो आप इसको लिख लीजिए जो है क्या लिख सकते हैं, कंपोनेंट ऑफ Ecosystem, आप इसको ऐसा भी लिख सकते हैं कंपोनेंट ऑफ Ecosystem या स्ट्रक्चर ऑफ Ecosystem, यानी कि किस तरीके से पूरी के पूरा इसका स्ट्रक्चर होता है, किसका, एक Ecosystem का। तो उसमें बेसिकली दो चीजें अहम होती हैं, एक अबायोटिक कंपोनेंट और एक बायोटिक कंपोनेंट। अबायोटिक कंपोनेंट में हमने आपको बता दिया क्या अबायोटिक कंपोनेंट है, यानी कि जिसको हम क्या बोलेंगे, अजैविक, अजैविक, अजैविक। और दूसरा क्या बताया हमने, जैविक बताया। ठीक है, जैविक जिसमें जीवन है, जीवन किसमें होगा, सिंपल सी बात है, प्लांट्स में होगा, एनिमल्स में होगा। और अजैविक जिसमें जीवन नहीं होगा, तो इसमें आपके दो चीजें आ जाएंगी, कौन कौन सा है, इसमें आपका आ जाएगा कार्बनिक पदार्थ आ जाएगा और इसमें अकार्बनिक पदार्थ आ जाएगा। क्या, अकार्बनिक पदार्थ, ठीक है, प्लस इसमें भौतिक पदार्थ भी आज आपके आ जाएंगे, भौतिक चीजें आ जाएंगी। ठीक, भौतिक चीजों में जैसे कि आपका तापमान हो गया, ठीक है, और नॉर्मल जो चीजें होती हैं, तापमान हो गया, धूप हो गई, ये सब चीजें जो है भौतिक कारकों में आ जाएंगे। तो अब हम लोग एक एक करके इसको थोड़ा सा समझने का प्रयास करेंगे, या फिर अगर हम इसको थोड़ा सा इमेज के माध्यम से समझने का प्रयास करें तो इसको हम लोग किस तरीके से बना सकते हैं, इसको देखिए थोड़ा सा फटाफट आप लोग। चलो, <clears throat> structure of ecosystem, structure of ecosystem, ठीक, देखो इसको आप लोग कैसे करोगे, स्ट्रक्चर ऑफ Ecosystem या कंपोनेंट ऑफ Ecosystem, आप इसको ये भी कह सकते हैं। ठीक है, अब देखो इसमें क्या क्या होगा। दो कारक इसमें सबसे महत्वपूर्ण होंगे, दो घटक होंगे इसमें Ecosystem के, हमने पहले बताया कौन कौन से घटक होंगे। पहला घटक क्या होगा आपका, पहला घटक होगा आपका क्या, पहला घटक होगा आपका अजैविक घटक। क्या होगा, अजैविक घटक, और दूसरा क्या होगा आपका? जैविक घटक होगा। सिंपल सी बात है, हमने आपको बताया ऑलरेडी। अब देखो तो जो अजैविक घटक होगा अर्थात अबायोटिक कंपोनेंट, क्या? Abiotic component. Abiotic component में क्या आ जाएगा आप बताओ फटाफट, क्या आ जाएगा? तो सिंपल सी बात है, इसमें अकार्बनिक पदार्थ आ जाएंगे, जिसमें जीवन नहीं है तो अकार्बनिक पदार्थ हो जाएंगे, कार्बनिक पदार्थ आ जाएंगे और अन्य जो चीजें हैं भौतिक जो पदार्थ हैं वो आ जाएंगे। तो अकार्बनिक पदार्थों में इसको भी आप चाहें तो आप तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, कोई समस्या नहीं है। पहला क्या हो जाएगा आपके? अकार्बनिक पदार्थ, अकार्बनिक, फिर कार्बनिक हो जाएगा दूसरे में, क्या? कार्बनिक, और फिर चाहे तो आप इसको क्या कर लीजिए थोड़ा सा भौतिक। ठीक, तीन में हमने इसको डिवाइड कर दिया। अब तीनों में क्या क्या चीजें आएंगी आप इसको भी देख लीजिए। तो अकार्बनिक जो पदार्थ होंगे आप इसमें जो है क्या कर सकते हैं, इसमें जो है बेसिकली आप नाइट्रोजन, फास्फोरस, जैसे नाइट्रोजन हो गया आपका, फास्फोरस हो गया, ये सब आ जाएगा। और कार्बनिक पदार्थों में क्या आ जाएगा आपका? कार्बनिक पदार्थों में आपके प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, ये सब आ जाएगा। क्या आ जाएगा? प्रोटीन हो गया आपका, ठीक, या वसा हो गया आपका, या कार्बोहाइड्रेट हो गया आपका, कुछ भी लिख दीजिए, कार्बोहाइड्रेट हो गया। और भौतिक कंपोनेंट में क्या आ जाएगा आप सोच के बताओ फटाफट। तो भौतिक में क्या आ जाएगा आपके, जैसे टेम्परेचर आ जाएगा, क्या? टेम्परेचर, ठीक है। और क्या आ सकता है टेम्परेचर के अलावा आप क्या आ सकता है, क्या चीज? चलो बताओ। भौतिक चीजों में टेम्परेचर हो गया, ठीक है। आप इसके अलावा आप इसको जो सनराइज होती है आप इसको यहां इसको भी ले सकते हैं, या नॉर्मल आप चाहें तो इसमें आप जो है प्रकाश, लाइट लिख सकते हैं, टेम्परेचर और प्लस लाइट। तो ये क्या होगा, ये भौतिक चीजें होंगी। यानी कि स्ट्रक्चर ऑफ Ecosystem में अजैविक घटकों के अंतर्गत तीन पार्ट में हमने इसको डिवाइड कर दिया, अकार्बनिक, कार्बनिक और भौतिक। अकार्बनिक में नाइट्रोजन, फास्फोरस जैसे तत्व आएंगे, कार्बनिक में प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट आएंगे, भौतिक में टेम्परेचर, लाइट और अन्य जो भौतिक चीजें होती हैं जैसे सॉइल वगैरह, वो सारी सारी इसमें आ जाएंगे, ठीक है। अब देखो जैविक घटकों में क्या आ जाएगा, किसमें? जैविक घटकों में, ठीक है, किसमें? जैविक घटकों में, जैविक घटक, जैविक घटक यानी कि जिसमें क्या है, जीवन है। तो सिंपल सी बात है भाई साहब, जीवन किसमें होगा अब आपको यह बताना है। तो आप इसको चाहें तो आप इसको दो पार्ट में क्या कर सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं। एक किसमें, एक आप डिवाइड कर दीजिए स्वपोषी में, किसमें? स्वपोषी में, ठीक, और दूसरा आप जो है कर दीजिए परपोषी में।
परपोषी में। स्वपोषी और परपोषी क्या होते हैं, बहुत जो है आसान चीज है और मुझे नहीं लगता कि आपको स्वपोषी या जो है परपोषी नहीं पता होगा। स्वपोषी यानी कि ऑटोट्रॉप्स बोलते हैं, परपोषी यानी कि जिसको हेटेरोट्रॉप्स बोलते हैं। स्वपोषी में बेसिकली कौन आते हैं? स्वपोषी यानी कि जो अपना भोजन स्वयं से बनाते हैं, वो किस में आएंगे? स्वपोषी में आएंगे। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं कि मनुष्य क्या है, मनुष्य स्वपोषी है या परपोषी है, यानी कि मनुष्य अपना भोजन क्या स्वयं बनाता है या दूसरों पर आश्रित रहता है, तो आप क्या उत्तर दोगे? जरा फटाफट मुझे सोच के बताओ, आप लोग फटाफट बताओ। जो मनुष्य होता है क्या वो अपना भोजन स्वयं बनाता है या वो दूसरों पर आश्रित रहता है? यानी कि मनुष्य स्वपोषी में आएगा या परपोषी में आएगा? क्या लिखोगे, क्या बताओगे, बताओ फटाफट। चलो ये आपके लिए क्वेश्चन है। कुछ लोग कहेंगे हाँ जी मैं ही बनाता हूँ खाना, खाना मैं ही बनाता हूँ, मैं स्वपोषी हूँ। यही दिमाग में आ रहा होगा ना, शायद मोस्टली लोग के दिमाग में यही आ रहा होगा कि हाँ खाना तो यार मैं बनाता हूँ, अभी दाल चावल बना के खा के आया हूँ, अभी अभी क्लास ले रहा हूँ फिर बनाना है सर, अभी दोपहर में खाया था दाल चावल चोखा भरता और फिर खाऊंगा। इलाहाबाद वाले बहुत खाते हैं क्या, चोखा और दाल चावल, ठीक है, बहुत फेमस फूड वहाँ का है। तो बताओ भाई साहब, तो इसका जो सही उत्तर होगा वो ये होगा कि दरअसल जो मनुष्य होता है वो अपना भोजन स्वयं नहीं बनाता है, ठीक है। जो मनुष्य होता है वो आश्रित रहता है। क्या रहता है? आश्रित रहता है। किस पर? पेड़ पौधों पर, फसलों पर, क्रॉप्स पर। हम जस्ट उसको दूसरे फॉर्म में उसको पकाते हैं, उसको हम उसको आसान करने के लिए, उसको खाने के टेस्ट के लिए हम उसको जस्ट क्या करते हैं, गैस पर उसको हम बनाते हैं टेक्निक से, मतलब कुछ टेस्ट आ जाए, ठीक है। हम उसको बस ये नहीं है जैसे पहले के लोग क्या करते थे, कहाँ बनाते थे, आग की जब खोज नहीं हुई थी तो क्या करते थे लोग, कंदमूल फल खाते थे नहीं खाते थे? तो खाते तो कहाँ, तो आम क्या वो जन्म देते थे, क्या वो खुद बनाते थे आम को, या सेब को खुद बनाते रहे होंगे, कंदमूल फल को क्या बनाते रहे होंगे, नहीं बनाते रहे होंगे, आश्रित रहे होंगे ना किसी पर, प्लांट्स पर, ठीक है। तो ये बात हो गई, यानी कि जो मनुष्य होता है वो अपना भोजन स्वयं नहीं बनाता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। आप उसको टेस्ट बढ़ाने के लिए उसको आप आग पर क्या करते हो, पकाते हो, बस इतना काम करते हो, बाकी आप बनाते नहीं हो, ठीक है। स्वपोषी में बेसिकली क्या होता है, जो ग्रीन प्लांट्स आपके होते हैं वो आते हैं, हरे पेड़ पौधे जो होते हैं वो उत्पादक के फॉर्म में होते हैं, वो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। कौन? उत्पादक, जिसको हम लोग उत्पादक बोलते हैं, यानी कि ग्रीन प्लांट्स, हरे पौधे। कौन? हरे पौधे। और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, इसी हरे पौधों को हम लोग प्रोड्यूसर भी बोलते हैं, उत्पादक भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? उत्पादक। क्या बोलते हैं? उत्पादक। ये क्या होते हैं? यही उत्पादक होते हैं।
जो अब हरे पौधे हैं तो हरे पौधे क्या काम करेंगे, सन से एनर्जी लेंगे, ठीक है, जो विकिरणें आती हैं वहां से एनर्जी लेंगे और उसको क्या काम करेंगे, उसको बेसिकली केमिकल एनर्जी में क्या करेंगे, कन्वर्ट करेंगे और फिर उससे भोजन बनाएंगे। और उस पर फिर इस उत्पादक पर फिर परपोषी जो होंगे, यानी कि जो अपना भोजन स्वयं से नहीं बनाते हैं, वो क्या होंगे, इस पर क्या होंगे, आश्रित होंगे। सिंपल सी बात है, इतनी बात समझ में आ गई। चलो अब देखो, इसके अलावा अगर हम बात करते हैं परपोषी की, तो परपोषी में कौन आएगा, एक तो मनुष्य आ जाएंगे और इसके अलावा और भी कोई चीज आ सकती है जो दूसरे पर आश्रित रहती है। और यहां पर हरे पौधे के साथ जो फोटोसिंथेटिक जो बैक्टीरिया होते हैं वो भी दरअसल इसमें आ जाएंगे। प्रकाश संश्लेषण जिसको जीवाणु बोलते हैं, ये भी इसमें शामिल हो जाएंगे। तो आपके एग्जाम में पूछ सकता है कि प्रकाश संश्लेषण जो जीवाणु होते हैं वो स्वपोषी होते हैं या परपोषी होते हैं, तो आपको तुरंत उत्तर देना है कि प्रकाश संश्लेषण जो जीवाणु होते हैं वो उत्पादक होते हैं, क्योंकि वो भी अपना भोजन क्या करते हैं, स्वयं बनाते हैं, राइट। और परपोषी में क्या आ जाएगा, परपोषी में जैसे मनुष्य हो जाएंगे और बाकी जो अन्य जो जीव जंतु होते हैं वो आएंगे इसमें, किसमें, परपोषी में। और यहां पर एक पोर्शन में आप इसको और डिवाइड कर सकते हैं, किसमें, आप चाहें तो इसको जो है फिर यह है Ecosystem में एक अपघटक भी होता है। क्या, अपघटक, अपघटक, अपघटक को क्या बोलते हैं, डिकम्पोजर्स बोलते हैं, ठीक है। तो Ecosystem में एक अजैविक घटक, अजैविक घटक को हमने समझा दिया। फिर जैविक घटक, जैविक घटक में दो, स्वपोषी और परपोषी। स्वपोषी यानी कि उत्पादक होंगे जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। परपोषी, परपोषी में जो अपना भोजन स्वयं नहीं बनाते हैं और जिनको हम लोग क्या बोलते हैं, जिनको हम लोग बोलते हैं उपभोक्ता। क्या बोलते हैं, उपभोक्ता बोलते हैं। उपभोक्ता यानी कि जिसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, कंज्यूमर्स, CONSUMERS, consumers, ठीक है। प्रोड्यूसर यानी कि स्वपोषी, कंज्यूमर यानी कि परपोषी, यानी कि जो अपना भोजन स्वयं नहीं बनाते हैं। तो मनुष्य क्या है, परपोषी में आता है, ठीक है। और एक होता है अपघटक, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, डिकम्पोजर्स बोलते हैं। डिकम्पोजर्स क्या काम करते हैं, Ecosystem में लास्ट पॉइंट पे होते हैं, यानी कि ये जब क्या कहते हैं, ये जीव जंतु जो लोग होते हैं, स्वपोषी, ये सब जो ये जो लोग होते हैं, जब जब मर जाते हैं तो इनको क्या करते हैं, इनको जो क्या करते हैं, डिकम्पोज कर देते हैं, फिर से दोबारा से इसको मिट्टी में मिला देते हैं, ठीक है। डिकम्पोजर, डिकम्पोजर में आपके बहुत छोटे छोटे जो जीवाणु होते हैं, जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, वो सारे के सारे आते हैं। तो ये हो गया आपका स्ट्रक्चर ऑफ क्या, Ecosystem. इतनी बात क्या आपके समझ में आ गई। अब इसमें से कई सारे प्रश्न आपके एग्जाम में पूछ सकते हैं, तो आप लोग ठीक तरीके से इसको समझने का प्रयास करिएगा, राइट। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। <clears throat> अब इसको थोड़ा सा पीपीटी की फॉर्म में आप चाहें तो देख सकते हैं, ठीक है। तो पहला क्या है, अजैविक घटक यानी कि अबायोटिक या नॉन लिविंग कंपोनेंट, यानी कि जिसमें जीवन नहीं है, नॉन लिविंग है। इसके अंतर्गत अकार्बनिक पदार्थों जैसे कि क्या, जैसे कि जल हो गया, फास्फोरस, नाइट्रोजन, ठीक है, हाइड्रोजन, और अकार्बनिक रसायनों जैसे कि क्लोरोफिल हो गया आदि। और कार्बनिक पदार्थों के अंतर्गत प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट आदि आते हैं, ठीक है। तथा भौतिक पदार्थों के अंतर्गत क्या, प्रकाश, ताप और हवा।
ये पॉइंट्स हमने आपको बताया ऑलरेडी। कहां पर, ये देखिए यहां पर हमने आपको इसको डिवाइड करके ऑलरेडी अजैविक घटकों में बता दिया। वही बिंदु यहां पर सारे के सारे इकट्ठे लिखे हुए हैं। ठीक, चलो ये हो गया। हम क्या पढ़ रहे हैं, स्ट्रक्चर ऑफ Ecosystem पढ़ रहे हैं या फिर कंपोनेंट ऑफ Ecosystem. इसके अलावा अजैविक घटक यानी कि जैविक घटक यानी कि जिसमें क्या होता है, जीवन होता है, यानी कि जिसको हम लोग क्या बोलेंगे, लिविंग कंपोनेंट बोलेंगे। अब लिविंग कंपोनेंट को हमने देखो डिवाइड किया था, देखो ये देखो जैविक घटकों को हमने डिवाइड किया था किसमें, स्वपोषी में, परपोषी में। वही पॉइंट सेम यहां पर लिखा है। तो स्वपोषी घटक यानी कि जिसको ऑटोट्रोपिक कंपोनेंट बोलते हैं, इसमें क्या क्या आएंगे, इसमें आपके आएंगे हरे पौधे यानी कि जिसको हम लोग ग्रीन प्लांट्स बोलते हैं, प्लस प्रकाश संश्लेषी जीवाणु यानी कि फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया आएंगे इसके अलावा। ठीक है, और ये प्रश्न आपके एग्जाम में पूछ सकता है कि बताओ प्रकाश संश्लेषी जीवाणु जो होते हैं वो क्या होते हैं, ऑटोट्रोफ होते हैं या हेटेरोट्रोफ होते हैं। तो आप तुरंत बताओगे क्या, ये दरअसल ऑटोट्रोफ होते हैं यानी कि स्वपोषी घटक होते हैं। ठीक है, इसके अलावा आप देखो एक पॉइंट ये जो हमने आपको बताया कि जो स्वपोषी घटक के सदस्यों को क्या बोलते हैं, उत्पादक बोलते हैं, प्रोड्यूसर्स होते हैं। क्यों? क्योंकि ये भोजन अपना स्वयं बनाते हैं। जैसा कि हमने आपको यहां पर बताया कि स्वपोषी के अंतर्गत हरे पौधे होते हैं और फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया होते हैं जो कि अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। तो उत्पादक हमेशा क्या होंगे, ग्रीन पौधे होंगे या फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया होंगे, राइट। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। इसके अलावा परपोषी घटक, क्या परपोषी घटक यानी कि जो हेटेरोट्रॉपिक होते हैं, यानी कि जो किसी दूसरे जीव जंतुओं पर आश्रित होते हैं, वो क्या होंगे, इसके अंतर्गत क्या आते हैं, उपभोक्ता आते हैं, जिसको हम लोग क्या बोलेंगे, कंज्यूमर बोलेंगे। ये देखो हमने यहां पर आपको बताया था कि परपोषी के अंतर्गत जो भी आएंगे उनको हम लोग क्या बोलेंगे, उपभोक्ता बोलेंगे, अर्थात इनको हम क्या बोलेंगे, कंज्यूमर बोलेंगे। ठीक, अब आगे देखो, इसके अलावा जो उत्पादक द्वारा बनाए गए पदार्थों का क्या करते हैं, उपभोग करते हैं, यानी कि जो ये ग्रीन प्लांट्स भोजन बनाएंगे इन्हीं पर क्या होंगे, ये आश्रित होंगे। भाई सिंपल सी बात है, हरे पेड़ पौधों को आप खाओगे, इनके जो फल देंगे उनको भी आप खाओगे, तो ये जो उपभोक्ता होते हैं इनकी डिपेंडेंसी किस पे होती है, स्वपोषी पर होती है, अर्थात ग्रीन प्लांट्स यानी कि उत्पादकों पर होती है। यानी कि जो उपभोक्ता होते हैं किन पर निर्भर रहते हैं, वो हमेशा जो है उत्पादक पर निर्भर रहते हैं, ध्यान दीजिएगा। ठीक है, देखो जैसे कि हमने एक देखो जो आपकी इमेज थी एक, आप यहां पर देखो, ये देखो, इसके पहले भी कोई इमेज कोई थी नहीं थी, देखो ठीक है। अब यहां पर डिपेंडेंसी जो भी ग्रीन प्लांट्स हैं ये, ठीक है, ये क्या होंगे, यही आपके क्या हैं, यही आपके जो है क्या हैं, उत्पादक हैं, यानी कि इन्हीं से सब चीजें क्या होंगे, इन्हीं पर आश्रित रहेंगे एक तरीके से। ठीक है, ग्रीन प्लांट्स। और सोर्स ऑफ एनर्जी, आप सिंपल सी बात है, यहां से एनर्जी आएगी, ये केमिकल एनर्जी में जो है क्या करेंगे, कन्वर्ट करेंगे, और उसी के माध्यम से फिर सारा का सारा चीजें यहां पर एनर्जी क्या होगी, डिवाइड होगी। आगे हम लोग देखेंगे एनर्जी किस तरीके से डिवाइड होती है लिंडेमैन के अकॉर्डिंग। ठीक है, चलो आगे आते हैं हम लोग।
ठीक है, परपोषी घटक हो गया। तो कंज्यूमर इसके अंतर्गत आएंगे परपोषी में, और क्या होगा, ये उत्पादक द्वारा बनाए गए पदार्थों का उपभोग करेंगे। और लास्ट में हमने तीसरा क्या बताया था, तीसरा हमने आपको बताया था ये वाला अपघटक, यानी कि जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, डीकम्पोजर्स बोलते हैं। और इसमें क्या होगा, इसमें बेसिकली जो सूक्ष्म जीव होते हैं जिसको हम लोग माइक्रो ऑर्गेनिजम्स बोलते हैं वो आते हैं, यानी कि ये इन जो जीव जंतु होंगे उनको क्या करते हैं, डिकम्पोज करते हैं। डिकम्पोजर्स इन्हीं को बोलते हैं, अपघटक बोलते हैं। अपघटन की प्रक्रिया होती है, आप लोग को पता होगा, ठीक है। तो ये हो गया कुछ चीजें जो स्ट्रक्चर ऑफ Ecosystem में आपको क्या करनी थी, पढ़नी थी, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई। चलो आगे चलते हैं। अब एक टॉपिक आपके सामने है बेसिकली पारिस्थितिकीय निकेत, इकोलॉजिकल निकेत, ठीक है। इसको लोग, कुछ लोग निकेय बोलते हैं, कुछ लोग निकेत बोलते हैं, कुछ लोग और कुछ बोलते हैं, अलग अलग बुक्स में अलग अलग फॉर्म में ये चीजें यहाँ पर लिखी हुई हैं, ठीक है। फिलहाल इकोलॉजिकल निकेत यानी कि पारिस्थितिकी निकेत इसको बोलते हैं। ये क्या होता है, लेकिन उसके पहले इस शब्द इसको समझ लो कि दरअसल जो इकोलॉजिकल निकेत है, इस शब्द का प्रयोग सबसे प्रथम किसने किया था, तो सर्वप्रथम जोसेफ ग्रीनेल्स ने 1917 यानी कि 1917 में किया था। तो ये फैक्ट आपके लिए क्या हो गया, तुरंत इंपॉर्टेंट हो गया भाई साहब, इसको तुरंत टिक लगा लीजिएगा। एक बात तो ये हो गया, ठीक है। लेकिन ये बात तो आपको समझ में आ गई कि भाई सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था, ये आपको पता हो गया, सन आपको पता हो गया कि किस वर्ष में किया था। और अब जो आपके लिए जरूरी चीज है वो क्या है, वो जरूरी आपके लिए चीज ये है कि दरअसल ये होता क्या है इकोलॉजिकल निकेत, ये आपको पता होना चाहिए। देखो पूरा का पूरा क्या होता है, एक पारिस्थितिकी तंत्र होता है, ठीक है। देखो ये कोई भी पारिस्थितिकी तंत्र आपका हो गया, कोई भी पारिस्थितिकी तंत्र हो गया। अब सिंपल सी बात है, इसमें बहुत सारे क्या होंगे, इसमें बहुत सारे स्पीसीज होंगे, ठीक, और इनके क्या होंगे, सब स्पीसीज भी होंगे, ठीक है। तो कोई क्या होगा, कोई होगा बेसिकली ए नाम की स्पीसीज, फिर कोई बी नाम की स्पीसीज, कोई सी नाम की, कोई डी नाम की, कोई ई नाम की, अलग अलग स्पीसीज होंगी अपने आप में, ठीक है। लेकिन और ये क्या है पूरा, ये पूरा क्या है हमारा Ecosystem है, कोई भी Ecosystem है, क्या है ये, कोई भी Ecosystem है। अब देखो इस Ecosystem में विभिन्न प्रकार के क्या होंगे, जातियां और उपजातियां होंगी, विद्यमान होंगी। लेकिन क्या होगा कि सबका जो हैबिटेट होगा वो सबका अलग अलग होगा। ए वाले का अलग होगा, बी वाले का अलग होगा, सी वाले का अलग होगा, डी वाले का अलग होगा। जैसे कि आप फॉरेस्ट Ecosystem की अगर बात करें, ठीक है, तो फॉरेस्ट Ecosystem में एक जो नॉर्मल जो शेर होगा, जो टाइगर होगा, चीता होगा, कोई भी होगा, ठीक है, तो अगर आप उससे पूछोगे कि आपका भोजन क्या है तो वो बताएगा आपको कि भाई हमारा भोजन ये है, हम ये खाते हैं, वो पीते हैं। आप नॉर्मल किसी वहां पर अगर जानवर से पूछोगे, कोई अगर शाकाहारी है तो वो बताएगा भाई मैं तो घास फूस खाता हूँ, मैं ये खाता हूँ, वो खाता हूँ। बंदर से पूछोगे, मंकी से पूछोगे तो वो अपना बताएगा भाई मैं पेड़ पे रहता हूँ और यहाँ पर मैं क्या कहते हैं खाता पीता हूँ, मेरा ये भोजन है। अगर किसी मछली से पूछोगे तो कहोगे, मछली कहेगी भाई मैं इस पानी वाले एरिया में रहती हूँ, बाहर में नहीं रह सकती हूँ, ये मेरा भोजन है। किसी और से पूछोगे तो वो कहेगा नहीं नहीं भाई हम तो इसी एरिया में रहते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि एक पारिस्थितिकी तंत्र में या एक बड़े बृहत स्तर में या एक बड़े फॉरेस्ट Ecosystem में अगर बात करें तो जो भी जीव जंतु होंगे उपस्थित होंगे, जो भी स्पीसीज होंगी, जो सब स्पीसीज होंगी, अर्थात जो जातियां होंगी, जो उनकी उपजातियां होंगी, उनका अपना एक क्या होगा, विशेष स्थान होगा। उनका क्या होगा अपना, उनका रहने का क्या होगा, एक अपना विशेष स्थान होगा जहां पर वो रहती होंगी, यानी कि उनका हैबिटेट क्या होगा, अलग होगा। और हर स्पीसीज का अपना अलग अलग क्या होगा, हैबिटेट होगा, सबका अपना अपना अलग होगा, सबका अलग अलग होगा। और ये जो सबका अलग अलग अपना अपना आवास स्थान है, इसी को हम लोग क्या कहेंगे, इसी को हम लोग इकोलॉजिकल निकेत कहते हैं। बस इतनी सी बात है। और हर जाति उपजाति दूसरों से क्या रहेगी, अलग रहेगी। कोई एक, यानी कि अगर ये डी वाला है स्पीसीज तो वे डी वाला स्पीसीज ई वाले में नहीं आ पाएगा, डिस्टर्बेंस हो जाएगा। सिंपल सी बात है। सबकी अपनी क्या होती है, एक टेरिटरी होती है, अपना एक सबका एरिया होता है बेसिकली। बात समझ में आ गई? बस वही बात यहां पर लिखी गई है। यही इकोलॉजिकल क्या होता है, निकेत होता है। तो परिभाषा क्या है, अगर एल्टन के अकॉर्डिंग हम देखें तो एल्टन ने कहा कि किसी जंतु विशेष का प्राकृतिक वातावरण या समुदाय में स्थान निकेत कहलाता है। कोई भी नेचुरल, ये कोई भी स्थान है अपना नेचुरल जो अपना एक प्रॉपर स्थान है, वही क्या कहलाएगा, इकोलॉजिकल निकेत कहलाएगा। और एक बहुत अच्छे एनवायरमेंटलिस्ट हुए हैं, ओडम हुए हैं। ओडम की बहुत अच्छी बुक भी आती है एनवायरमेंट की। ओडम ने क्या कहा, ओडम कहते हैं कि निकेत एक सूक्ष्म निवास है जिसमें एक ही प्रकार की जाति अथवा उपजाति निवास करती है। क्या है, निकेत एक सूक्ष्म निवास है, छोटे छोटे क्या है, निवास है। देखो आप देख रहे होंगे छोटा छोटा क्या है, निवास स्थल है। तो क्या कह रहे हैं, जिसमें एक ही प्रकार की जाति अथवा उपजाति निवास करती है। अब इस एरिया में, इस निवास में केवल एक ही प्रकार की होगी, बी प्रकार की या इसमें सी प्रकार की, डी प्रकार की, ई प्रकार की, कोई अलग जो है जाति इसमें उपजाति नहीं रह सकती है। इसी को क्या कहा गया, इसी को इकोलॉजिकल निकेत कहा गया या निकेत कहा गया, जो भी आप कह सकते हैं। ठीक, बस इतनी सी बात। इस प्रकार प्रत्येक प्रजाति का अपना एक अलग स्थान होता है, सबका देखो अलग अलग स्थान है, सब हर प्रजाति जितने भी स्पीसीज हैं सबका अपना अपना क्या है, एक अलग स्थान है। और यही आपके एग्जाम में पूछा गया है भाई साहब, ये फैक्ट आपके लिए क्या है, इंपॉर्टेंट है, तो टिक लगा लीजिएगा। क्या कि इकोलॉजिकल निकेत में क्या होता है कि प्रत्येक प्रजाति का क्या होता है, अपना एक अलग स्थान होता है। तो ये प्रश्न आपके पीछे से पूछा गया या शायद आरोप पूछा गया, ध्यान नहीं मुझे एग्जैक्ट है। ठीक, बात इतनी समझ में आ गई। तो इकोलॉजिकल निकेत क्या होता है, I think अब आपको इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं रहा होगा। समझ में आ गया? चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। <clears throat> नेक्स्ट है, अब एक पॉइंट इसमें है आपके लिए इंपॉर्टेंट है, पारिस्थितिकी पदचिन्ह, इकोलॉजिकल फुटप्रिंट। बहुत आसान है, आपके एग्जाम में पूछा भी जाता है, हालांकि इमेज लगाना यहाँ पर थोड़ा रह गया है। तो अगर हम इसकी बात करें, जैसा आपका जो चप्पल का जो है वो होता है क्या, जैसा आपका पैर का साइज होता है, एक तरीके से आप ऐसे समझ लें इसको, ठीक है, कुछ इस प्रकार से, ठीक है। इसमें क्या होंगे, इसमें आपके प्लांट्स होंगे, प्लस आपके हाउस होगा, विभिन्न प्रकार की गैसेस होंगी, ठीक है, और बहुत प्रकार की चीजें यहां पर अवस्थित होंगी। देखो एक पारिस्थितिकी पदचिन्ह क्या होता है, जो इकोलॉजिकल फुटप्रिंट क्या होता है, एक खास एरिया, एक बेसिकली जो एरिया, एक खास एरिया, ठीक है, यानी कि जैसे पैर होता है जो आधार होता है, अगर पैर अगर ना हो तो आधार, यानी कि अगर आप पैर रखोगे जमीन पर, अगर वो आधार ना हो तो आप क्या चल पाओगे, क्या आपका जीवन हो पाएगा, पॉसिबल हो पाएगा? नहीं, बहुत कठिन है। तो ये जो फुटप्रिंट होता है, इकोलॉजिकल फुटप्रिंट, यानी कि जो पैर के आकार की जो साइज होती है, ठीक है, इसमें जो भी एक मनुष्य के जीवन को जीने के लिए जो भी आवश्यक चीजें होती हैं, जो भी धारणीय चीजें होती हैं, ठीक है, इसमें सब कुछ आया जाएगा। आपका घर, मकान, ट्रांसपोर्टेशन, गैसेस विभिन्न प्रकार की और बाकी चीजें जो भी आप देखते हो, सब कुछ इसमें सम्मिलित हो जाएगा। तो यानी कि किसी भी मनुष्य को जीने के लिए, किसी भी मनुष्य के धारणीय विकास के लिए, धारणीय जीवन के लिए जो कुछ आवश्यकताएं होती हैं, जो कुछ होता है, वो क्या होता है, वही अपने आप में क्या होता है, एक इकोलॉजिकल फुटप्रिंट होता है, ठीक है। और आगे क्या देखेंगे कि पारिस्थितिकी पदचिन्ह के माप की इकाई को क्या बोलते हैं, भूमंडलीय हेक्टेयर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, भूमंडलीय हेक्टेयर। क्या बोलते हैं, भूमंडलीय हेक्टेयर बोलते हैं। और सभी देशों का अलग अलग जो है फुटप्रिंट भी होता है, ठीक है, यानी कि किसी व्यक्ति को जीवन जीने के लिए कितनी आवश्यकता किसी चीज की होती है, ठीक है। तो अगर हम इसको परिभाषा से समझने का प्रयास करेंगे तो पहली बात तो यह कि पारिस्थितिक पदचिन्ह की अवधारणा कनाडा के पर्यावरणविद यानी कि एनवायरमेंटलिस्ट किसने, विलियम रीस तथा मैथियास वाकेरनेगेल ने किया था। एक बात ये हो गई, ठीक है, कि भाई इनका नामकरण वगैरह कैसे क्या हुआ था, अवधारणा किसने दी थी। दूसरा परिभाषा क्या हो गई कि पारिस्थितिक पदचिन्ह एक मनुष्य के जीवन को पूर्ण रूप से धारणीय करने के लिए, कोई भी मनुष्य होगा उसको धारणीय करने के लिए, जीवन चलाने के लिए एक के लिए आवश्यक न्यूनतम भूमि है, ठीक है, यानी कि वो क्या हो, अपने आप में ये एक खास एरिया हो, न्यूनतम भूमि हो किसी व्यक्ति को चलाने के लिए, मनुष्य को चलाने के लिए, वही क्या होता है, वही फुटप्रिंट होता है। यही इतना जो आप देख पा रहे होंगे। और इसके अलावा जो है कार्बन जो सॉरी ये इकोलॉजिकल फुटप्रिंट में और कुछ ऐसा नहीं है जो आपको बताया जाए यहाँ पर, इतने सी पॉइंट है यहाँ पर, यही आपके एग्जाम में पूछा जाता है और आपको बता देना होता है, ठीक है। तो डिफिनीशन याद रखिएगा कि पारिस्थितिक पदचिन्ह एक मनुष्य के जीवन को पूर्ण रूप से धारणीय करने के लिए आवश्यक न्यूनतम भूमि क्या कहलाती है, ये कहलाती है पारिस्थितिकी पदचिन्ह कहलाती है। बस इतनी सी बात, ठीक, बात समझ में आ गई। चले हम लोग आगे चलो।
बोर तो नहीं हो रहे हो आप लोग? समझ लो भाई सब ठीक से है ना, काम आएंगे चीजें आपके। चलो अब देखो, अब एक पॉइंट आपके लिए और आ गया इंपॉर्टेंट। अब फटाफट हम लोग इसको करते हैं, ठीक है। इसमें एक दो क्वेश्चन कॉमन पूछा जाता है, एक क्वेश्चन तो बहुत कॉमन है जो पूछा जाता है, ठीक है, और ज्यादा इसमें प्रश्न पूछा नहीं जाता है बस, लेकिन हाँ यह है कि टॉपिक ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो पिरामिड के बारे में आपने सुना होगा कि पारिस्थितिकी जो पिरामिड होता है, जो इकोलॉजिकल जो पिरामिड होते हैं वो क्या होते हैं, ठीक है, और Ecological Pyramid को कितने प्रकार में डिवाइड किया जाता है यह भी आपको पता होगा, ठीक है। पिरामिड कैसे होते हैं, जस्ट लाइक this, यानी कि ये अपने आप में क्या है, एक पिरामिड है। और पिरामिड में दरअसल आप लोग पता होगा कि ये क्या कुछ चीजें होती हैं। तो जैसे अगर हम एक नॉर्मल, अगर हम लोग जो है एक टेरेस्ट्रियल Ecosystem की अगर बात करें, ठीक है, तो वहां का जो Ecosystem होगा वह किस प्रकार से होगा, वो एक पिरामिड के फॉर्म में रहता है। जैसे कि एग्जांपल के लिए यहाँ पर क्या है, फ्लावरिंग कुछ प्लांट्स हैं, कुछ ग्रासेस वगैरह हैं, ठीक है, यानी कि ग्रीन प्लांट्स में आएंगे तो ये ग्रीन प्लांट्स में आएंगे तो ये क्या हो जाएंगे, प्रोड्यूसर्स होंगे, और इनकी संख्या क्या होगी, जमीन पर ज्यादा होगी। टेरेस्ट्रियल Ecosystem में क्या होगा, ये सिंपल सी बात है, जो प्रोड्यूसर्स होंगे, जो उत्पादक होंगे, इनकी संख्या क्या होगी, ज्यादा होगी, ठीक है, सिंपल सी बात है। इसके अलावा फिर जो प्राइमरी जो कंज्यूमर्स होंगे, ठीक है, यानी कि जो इस पर डिपेंड जो होंगे, जो हर्बीवोरस होंगे, जिसको हम लोग बोलेंगे क्या, शाकाहारी जिसको बोलेंगे, इन पर जो जीवन जो जीने वाले जो लोग होंगे वो क्या होंगे, हर्बीवोरस होंगे, ठीक है, वो क्या होंगे, वो थोड़ा सा इससे क्या होंगे, कम होंगे, ठीक है, सिंपल सी बात है, ठीक है, चाहे वो कुछ बी हो गई, मधुमक्खी हो गई, ग्रासहोपर्स वगैरह हो गई, वो इनसे कम होंगे। फिर इनके ऊपर क्या होंगे, सेकेंडरी कंज्यूमर्स होंगे, ठीक है, जो इनके ऊपर डिपेंड होंगे, जैसे रैबिट वगैरह होंगे, ये क्या होंगे, ये थोड़ा और कम होंगे। फिर इनको खाने के लिए क्या होंगे, टर्सरी कंज्यूमर्स होंगे। क्या, टर्सरी कंज्यूमर्स, टर्सरी कंज्यूमर्स में क्या आ जाएंगे, जो आपके स्नेक वगैरह हो जाएंगे, तो ये और संख्या में कम होंगे। फिर क्या होंगे, फिर उसके बाद क्या हो जाएगा, फिर टॉप कार्निवोरस में आगे आगे जो है आपके जो चील वगैरह होती है वो आ जाएंगे। तो आप देखेंगे कि इनकी संख्या क्या हो रही है, धीरे धीरे क्या हो रही है, कम होती जा रही है, संख्या में क्या हो रही है, कमी हो रही है। आप इसको यहां पर लिख दीजिए, संख्या में कमी हो रही है, तो संख्या में कमी हो रही है तो सिंपल सी बात है, स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से बन जाएगा। तो यही क्या होता है, पिरामिड होता है। अब इसी पिरामिड को दरअसल तीन प्रकार में हमने डिवाइड कर दिया है कि ये पिरामिड जो होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं। तो वो पिरामिड तीन प्रकार के कौन कौन से होते हैं, यहां पर लिखा हुआ है। एक होता है संख्या का पिरामिड, यानी कि नंबर का पिरामिड, दूसरा जीव भार जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, बायोमास का पिरामिड, इसको क्या बोलेंगे, बायोमास, क्या, बायोमास का पिरामिड, ठीक है। और फिर एक ऊर्जा का पिरामिड, यानी कि एनर्जी का पिरामिड, ठीक है। तो ये तीन चीजें हैं और हम लोग इसको एक एक करके समझने का प्रयास करेंगे। दरअसल ये तीनों पिरामिड किस प्रकार के होते हैं और इन तीनों प्रकार के पिरामिड में किस प्रकार का प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक, यही बात है। चलो आगे देखते हैं। अब फटाफट आइए हम लोग देखते हैं।
सबसे पहले संख्या के पिरामिड की अगर बात करते हैं, ठीक है, क्या संख्या का पिरामिड। और देखो संख्या का पिरामिड और दो पिरामिड देखो, यहां पर आप पहले समझ लो, ठीक है, कि ये जो संख्या का पिरामिड है और ये जो जीवभार का पिरामिड है, ठीक है, ये दोनों पिरामिड है। मैं यहीं पर एक फैक्ट आपको तुरंत बता दे रहा हूं पहले ही, ताकि बाद में कंफ्यूजन ना हो आपको। क्या कि ये जो संख्या का पिरामिड और ये जो जीवभार का पिरामिड है, ये हमेशा सीधा बनेगा और उल्टा दोनों प्रकार का बनेगा भाई साहब, ठीक है, ध्यान रख लेना। कैसा सीधा बनेगा ये और प्लस उल्टा भी बनेगा ये, ठीक, उल्टा। लेकिन इसमें से जो तीसरा वाला है, यानी कि जो ऊर्जा का पिरामिड है, ये बेसिकली हमेशा कैसा बनेगा, हमेशा सीधा बनेगा। ये कैसा बनेगा, हमेशा सीधा बनेगा, ये उल्टा नहीं बनेगा। ऊर्जा का पिरामिड सीधा क्यों बनता है? क्योंकि ये दरअसल 10% नियम पर आधारित है, ठीक है। अभी कैसे होगा अभी हम लोग इसको आगे देखने का प्रयास करेंगे, लेकिन आपको बस इतना याद रखना है कि ऊर्जा का पिरामिड हमेशा सीधा बनेगा, जबकि संख्या का पिरामिड और जीवभार का पिरामिड हमेशा सीधा और उल्टा दोनों बनेगा, यानी कि अलग अलग Ecosystem में अलग अलग प्रकार से उल्टा सीधा बनेगा। कैसे बनेगा, कब उल्टा होगा, कब सीधा बनेगा, आइए हम लोग इसको एग्जाम्पल के माध्यम से समझने का प्रयास करते हैं थोड़ा सा। देखो <clears throat> इस पिरामिड में जीवों की संख्या की गणना की जाती है। तो संख्या का पिरामिड यानी कि किस Ecosystem में कितने जीवों की संख्या कितनी कितनी है। सिंपल सी बात है, नाम ही लिखा है क्या, संख्या का पिरामिड, यानी कि पिरामिड में जीवों की संख्या कितनी कितनी है। तो जैसे जैसे संख्या बढ़ेगी, अगर संख्या क्या होगी, बढ़ेगी, तो कैसा Ecosystem होगा, यानी कैसा पिरामिड बनेगा, और संख्या घटेगी तो कैसा पिरामिड बनेगा। इसी के आधार पर हमने इसको डिवाइडेशन किया हुआ है। तो देखो पहला पॉइंट वही जो हमने आपको जस्ट बता दिया कि ये पिरामिड बेसिकली क्या होंगे, सीधे और उल्टे दोनों प्रकार के हो सकते हैं। सिंपल सी बात है। कब कब होंगे उसको देख लीजिए। सबसे बड़ी बात कि जो आपका तालाब, क्या, जो आपका तालाब और प्लस जो घास का, किसका, जो घास का पारिस्थितिक तंत्र होगा, इसमें जो पिरामिड बनेंगे वो क्या बनेंगे, हमेशा सीधे बनेंगे। कैसे बनेंगे, सीधे बनेंगे। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए, फॉर एग्जाम्पल यही है आपका ग्रास वाला Ecosystem हो गया, इसमें जो बनेगा, या टेरेस्ट्रियल Ecosystem की अगर बात कर लेते हैं तो इसका जो पिरामिड होगा हमेशा कैसा बनेगा, सीधा बनेगा। सेम इसके पहले जो हमने आपको पिरामिड में जो हमने आपको एग्जाम्पल बताया, सेम उसी तरीके से आप इसको चाहें तो समझ सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे था, ग्रास वाले में था, या एक टेरेस्ट्रियल Ecosystem में था कि प्रोड्यूसर्स ये होंगे, फ्लावर प्लांट होंगे, प्लस कुछ ग्रासेस होंगे, फिर क्या होगा, फिर प्राइमरी कंज्यूमर्स, इनकी संख्या क्या होगी, कुछ कम होगी, फिर सेकेंडरी होगा, इसकी संख्या कुछ कम होगी, फिर टर्सरी में इनकी संख्या कुछ क्या होगी, कम होगी। तो जैसे जैसे संख्या इनकी क्या होगी, कम होती जाएगी। सिंपल सी आप बात देख पा रहे होंगे कि ये पिरामिड कैसा बन रहा है, सीधा बन रहा है। तो वही चीज यहां पर हमने आपको समझाई है। तो अगर ये घास जो है पारिस्थितिक तंत्र है, तो ये घास पारिस्थितिक तंत्र में पिरामिड कैसा बनेगा, सीधा बनेगा, सिंपल सी बात है। और जो तालाब वाला जो होगा पारिस्थितिक तंत्र, वहां पर भी कैसा बनेगा, सीधा बनेगा। कौन, संख्या का पिरामिड। ये प्रश्न आपके एग्जाम में पूछता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलो दूसरा, लेकिन अब उल्टा कब बनेगा, उल्टा कब बनेगा, उल्टा बनेगा भाई साहब अगर हम प्लांट्स Ecosystem के बात हैं, यानी कि वृक्ष पारिस्थितिक तंत्र जो होगा, इसमें जो है जो संख्या का पिरामिड है वो उल्टा बनेगा, यानी कि वृक्ष पारिस्थितिक तंत्र में उत्पादकों की संख्या सबसे कम होती है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल अगर हम एक प्लांट्स ले लें, ठीक है, सिंपल सी बात है, क्या ले लें, एक प्लांट्स ले लें। देखो ये क्या है, एक सिंपल सा छोटा सा क्या है, प्लांट्स है, ठीक है, ये क्या है, एक प्लांट्स है, ठीक है। अब देखो, अब इस पर ये क्या है, उत्पादक है, क्या है ये, उत्पादक है। अब इस पर जो भी जीव रहेंगे, सिंपल सी बात है, इस पर जो आश्रित जो जीव जंतु होंगे क्या होंगे, बर्ड्स होंगे, यानी कि जो शाकाहारी होंगे, इनकी संख्या क्या होगी, ज्यादा होगी, बहुत सारे बर्ड्स होंगे, बहुत सारे बर्ड्स होंगे जो इनको खाएंगे, सिंपल सी बात है। तो ये क्या हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा, ठीक। अब इन बर्ड्स को खाने वाले भी अलग अलग प्रकार के क्या होंगे, जीव होंगे, सिंपल सी बात है, ऐसा तो है नहीं कि बस कम होंगे, तो इनकी संख्या थोड़े इससे ज्यादा होगी। अलग प्रकार के जो कीट होंगे, अलग अलग प्रकार के कीट पतंगे होंगे, वो इन बर्ड्स को खाएंगे, यानी कि तो इनकी संख्या क्या होगी, इससे थोड़ा सा और ज्यादा होगी, ठीक है। और फिर जो टॉप कार्निवर्स की अगर बात करेंगे, ठीक है, टर्सरी की, तो उनकी संख्या क्या होगी, और ज्यादा होगी इनसे, जो आश्रित होंगे। तो अगर आप इसमें देखेंगे तो संख्या का पिरामिड जो होगा वो वृक्ष वाले में क्या होगा, हमेशा कैसा बनेगा, उल्टा बनेगा। देखो ये पिरामिड कैसा हो गया, उल्टा बन गया, देखो ये ऐसे बन गया, ये ऐसे हो गया। अब इसको ऐसे देख लो, ये देखो ये कैसा बन गया, ये बन गया आपका जस्ट जो है एक तरीके से अपोजिट बन गया, ठीक है। तो ये हो गया वन पारिस्थितिकी तंत्र। तो वन पारिस्थितिकी तंत्र में पिरामिड कैसा बनेगा, हमेशा कैसा बनेगा, उल्टा बनेगा। कैसे बनेगा, उल्टा बनेगा, ठीक। बात समझ में आ गई, कोई दिक्कत? चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। देखो वृक्ष पारिस्थितिकी तंत्र में उत्पादकों की संख्या सबसे कम होती है। प्लांट्स कैसा है, एक ही तो प्लांट है, ठीक है, प्लांट्स क्या है, कम है, ठीक है, तथा उनमें उपभोक्ताओं यानी कि जो कंज्यूमर्स की संख्या होगी धीरे धीरे क्या होगी, बढ़ती जाएगी। ऐसे में उल्टे पिरामिड का निर्माण होगा, यानी कि जो उस पर आश्रित जो जीव जंतु होंगे, जो चीजें होंगी क्या होंगी, धीरे धीरे क्या होंगे, बढ़ती जाएंगी। तो सिंपल सी बात है, पिरामिड कैसा बन जाएगा, उल्टा बन जाएगा, ठीक। आधार छोटा रहेगा, शीर्ष क्या हो जाएगा, बड़ा होता चला जाएगा। इतनी बात समझ में आ गई। अब हम आते हैं दूसरे वाले पर। अच्छा एक बात और कि वृक्ष पारिस्थितिकी तंत्र में पेड़ क्या होते हैं, उत्पादक होते हैं, और कीट क्या होते हैं, उपभोक्ता होते हैं। यानी कि यहां पर जो भी ऊपर जो होंगे क्या होंगे, प्लांट्स क्या हो जाएगा, उत्पादक हो जाएगा, और बाकी जो कंज्यूमर्स होंगे वो क्या होंगे, वो कीट पतंगे हो जाएंगे, ठीक है।
चलो वही पॉइंट यहां पर लिखा हुआ था, हो सकता है आपके एग्जाम में ये प्रश्न पूछ ले, ठीक है, कि वन पारिस्थितिक तंत्र में कीट जो होते हैं वो क्या होते हैं। आप तो बताएंगे कीट क्या होते हैं, कंज्यूमर होते हैं, अर्थात वो उपभोक्ता होते हैं। बात समझ में आ गई। चलो अब हम आते हैं दूसरे वाले पर, यानी कि जीव भार का पिरामिड जो होता है वो क्या होगा। तो जीव भार का पिरामिड मतलब जीवों का वेट कितना है, कितना उनका मास है, कितना द्रव्यमान है उनका, उसके आधार पर पिरामिड बनेगा। अलग अलग Ecosystem में हम जीवों का भार देखेंगे कि इस Ecosystem में जीवों का भार कैसा है, जैसा जैसा जीवों का भार बढ़ेगा या जैसा जैसा जीवों का भार घटेगा उसी प्रकार से पिरामिड उल्टा या सीधा या सीधा या उल्टा बनेगा। ठीक, तो इसको हम लोग एग्जाम्पल से देखने का प्रयास करते हैं थोड़ा सा, जैसा कि इमेज आप लोग देख पा रहे होंगे। ठीक है, अब ये टेरेस्ट्रियल Ecosystem है, यानी कि terrestrial upright pyramid of biomass in a terrestrial ecosystem. यहां पर देखो क्या है कि जो आपका जो बायोमास होगा वो क्या होगा, यहां पर बढ़ता जाएगा। देखो कैसे, ये देखो इमेज देखो, यहां पर क्या है, ग्रीन प्लांट्स हैं जिनका बायोमास क्या होगा, ग्रीन प्लांट्स हैं, सिंपल सी बात है इनका बायोमास ज्यादा होगा, बहुत संख्या में ज्यादा होंगे, सिंपल सी बात है क्या होगा, बायोमास इनका ज्यादा होगा, माना कि 1000 किलोग्राम का है, ठीक है। लेकिन इस पर आश्रित जो हर्बीवोरस होंगे यानी कि जो प्राइमरी कंज्यूमर्स होंगे वो क्या होंगे, इन प्रोड्यूसर से क्या होंगे, कम होंगे। तो अगर कम होंगे, सिंपल सी बात है, तो इसका वेट क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। अर्थात अगर ये 1000 किलोग्राम का था तो ये क्या हो जाएगा, 100 किलोग्राम का हो जाएगा, सिंपल सी बात है। और इस पर जो आश्रित जो आपके अलग होंगे, जो प्राइमरी जो कार्निवोरस होंगे, ठीक है, वो क्या होंगे, वो भी संख्या में कम होंगे, तो वो उनका वेट 10 हो जाएगा। फिर इन पर जो आश्रित जो टॉप कार्निवोरस होंगे, जो मांसाहारी हो जो होंगे, वो क्या हो जाएंगे, वो उनका वेट क्या हो जाएगा, 1 किलोग्राम का हो जाएगा एग्जाम्पल के लिए। तो आप देखेंगे कि जो बायोमास का जो क्या कहते हैं ये जो पिरामिड बनता है वो कैसा बनेगा, टेरेस्ट्रियल Ecosystem में कैसा बनेगा, सीधा बनेगा। तो आपके परीक्षा में प्रश्न पूछता है कि बताइए घास स्थल और वन का जो क्या कहते हैं वो होता है पारिस्थितिकी पिरामिड जो होता है वो कैसा बनेगा, तो आप बताएंगे सीधा बनेगा, सिंपल सी बात है। कोई समस्या यहाँ पर? प्रश्न आपके एग्जाम में पूछता है कि वन और जो आपका नॉर्मल जो आपका वन के साथ में जो घास स्थल का है पिरामिड वो बायोमास वाले में कैसा बनेगा, तो आप बताएंगे सीधा सीधा कि वो दरअसल सीधा बनेगा, अपराइट बनेगा, ठीक है, जैसा कि यहां पर आप लोग देख पा रहे होंगे। अब देखो एक में बनेगा इन्वर्टेड पिरामिड। इन्वर्टेड पिरामिड कब बनेगा, ये बनेगा बेसिकली अगर आप देखेंगे तो ये बनेगा आपका दरअसल कहां पर, तालाब में, पॉन्ड में। जो पॉन्ड जो Ecosystem होता है उस पॉन्ड Ecosystem में जो बायोमास का पिरामिड होगा वो कैसे बनेगा, वो बनेगा आपका उल्टा बनेगा। कैसे बनेगा, उल्टा बनेगा। कैसे, देखो इसको जरा, <clears throat> यहां पर जो आपके, अगर ये पॉन्ड Ecosystem है आपका, एक्वेटिक बॉडी कोई भी, या कोई भी एक्वेटिक बॉडी है, एक्वेटिक बॉडी में कोई भी जलीय तंत्र है, ठीक है। अगर यहां पर अगर बायोमास हम देखेंगे, मतलब पिरामिड, बायोमास का पिरामिड देखेंगे तो आप पाएंगे कि किसी भी एक्वेटिक बॉडी में, यानी कि किसी भी जलीय परितंत्र में या पॉन्ड Ecosystem में जो आपके प्रोड्यूसर होंगे, जो आपके उत्पादक होंगे, वो कौन होंगे? सिंपल सी बात है, जो उत्पादक होंगे आपके वो क्या होंगे? फाइटोप्लैंक्टन्स होंगे। कौन से होंगे? फाइटोप्लैंक्टन्स, जो छोटे हरे पेड़ पौधे होते हैं, जो एल्गी वगैरह होते हैं वो होंगे। वो क्या होंगे? ये होंगे उत्पादक होंगे। तो सिंपल सी बात है, इनका जो बायोमास होगा वो कम रहेगा। हो सकता है संख्या में ज्यादा रहे लेकिन इनका बायोमास क्या रहेगा? कम रहेगा, ठीक है। और इसके ऊपर जो डिपेंड होंगे, जिसको जो खाने वाले जो होंगे वो हर्बीवोरस होंगे। वो हर्बीवोरस में क्या आ जाएंगे? आपकी जो छोटी स्मॉल जो फिशेस होती हैं वो आ जाएंगी। और वो स्मॉल जो फिशेस होंगी वो क्या होगा, उनका वेट जो होगा वो क्या होगा? ज्यादा होगा, उनका बायोमास क्या होगा? ज्यादा होगा। और इस छोटी मछलियों को खाने वाली कुछ बड़ी मछलियां होंगी, सिंपल सी बात है। तो अगर बड़ी मछली है तो सिंपल सी बात है कि भाई एक जो मछली होगी एक ही को तो खाएगी नहीं, कई सारी मछलियों को खाएगी, तो इसका जो वेट होगा क्या होगा? और ज्यादा होगा। यानी कि प्रोड्यूसर का जो बायोमास था अगर 4 किलोग्राम था तो ग्राम था, फिर उसके ऊपर 8 ग्राम, फिर उसके ऊपर 12 ग्राम। तो आप देखेंगे कि अगर हम किसी भी एक्वेटिक Ecosystem की अगर बात करते हैं, अगर हम वहां पर बायोमास जो है क्या कहते हैं, बायोमास के पिरामिड की बात करते हैं, तो हमेशा क्या होगा, ये इन्वर्टेड पिरामिड बनेगा, अर्थात ये क्या बनेगा, उल्टा पिरामिड बनेगा। क्या बनेगा? उल्टा। और यहां पर कैसा बनना था? सीधा बनना था, ठीक है। तो ये प्रश्न आपसे पूछता है कि बायोमास का पिरामिड कहां पर उल्टा बनता है, तो तुरंत आप बताएंगे कि जो भी इक्वेटिक बॉडी आपकी होगी, जो भी जलीय परितंत्र आपका होगा, उस जलीय परितंत्र में जो आपका जीव भार का पिरामिड होगा वो कैसा बनेगा? उल्टा बनेगा। जबकि वहीं दूसरी ओर वन और घास स्थल की अगर बात करें तो वहां पर जो बायोमास का पिरामिड होगा कैसा बनेगा? वो सीधा बनेगा। इतनी सी बात है आपके, बस इसमें और कोई रॉकेट साइंस नहीं है। क्या ये चीज आपको समझ में नहीं आई? आई होगी, ठीक। तो अब आप देख लीजिए, सिंपल सी बात है कि जीव भार का पिरामिड उल्टा और सीधा दोनों प्रकार का बनेगा, हमने आपको पहले बता दिया। और इनके आधार पर सदैव क्या होंगे, प्राथमिक उत्पादकों को दर्शाया जाता है, सिंपल सी बात है, ठीक। इसके अलावा वन एवं घास स्थल पारिस्थितिकी तंत्र के पिरामिड हमेशा कैसे बनेंगे? सीधे बनेंगे, हमने आपको एग्जांपल देकर के यहां पर समझा दिया। और जबकि तालाब के पारिस्थितिकी तंत्र या कोई भी इक्वेटिक बॉडी मान लीजिए, या कोई भी जलीय परितंत्र जिसको बोलेंगे, क्या जीवभार का जो पिरामिड होगा उल्टा बनेगा, क्योंकि इसमें प्राथमिक जो उत्पादकों की संख्या अधिक होते हुए भी भार क्या होगा, उनका कम होगा। सिंपल सी बात है, ठीक है। यानी कि संख्या में तो अधिक होंगे लेकिन जो उनका बायोमास होगा वो क्या होगा, हमेशा क्या होगा, कम रहेगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका जैव भार का क्या, पिरामिड। अब लास्ट आपका बचता है क्या, ऊर्जा का पिरामिड। और यहां से हमेशा एक प्रश्न बनता है, ठीक है, कि बताइए ऊर्जा का पिरामिड कैसा बनेगा। तो ऊर्जा का जो पिरामिड होता है, यानी कि आपका ऊर्जा का पिरामिड हमेशा कैसा बनेगा, हमेशा सीधा बनेगा।
ठीक है, क्योंकि अगर आप थर्मोडायनेमिक्स का फर्स्ट रूल अगर आप देखेंगे, यानी कि ऊष्मागतिकी के प्रथम नियम की अगर बात करेंगे, तो ऊर्जा को ना उत्पन्न किया सकता है ना उसे नष्ट किया सकता है, बल्कि ऊर्जा का एक स्तर से दूसरे स्तर में क्या होता है, स्थानांतरण होता है। ऊर्जा ना खत्म होती है ना ही बनाई जा सकती है, बल्कि उसका एक ऊर्जा स्तर से दूसरी ऊर्जा स्तर में क्या होता है, एक स्तर में क्या होता है, स्थानांतरण होता रहता है। ठीक है, और इसको एक प्रकार से लिंडेमैन ने समझाया था, जिसको 10% का नियम भी कहते हैं। ठीक है, जहां पर क्या होता है, ऊर्जा दरअसल अगर सीधे तौर पर अगर आप देखेंगे, अगर आप इस पिरामिड को देखेंगे, इस इमेज को देखेंगे, तो फाइटोप्लैंक्टन्स के पास एनर्जी कितनी है, एक एग्जांपल से इकाई दहाई सैकड़ा हजार 10,000 10,000 किलो कैलोरी की है। तो जब इस फाइटोप्लैंक्टन से, अर्थात यहां ये जो क्या हो जाएंगे, उत्पादक हो जाएंगे, इस उत्पादक से जब जू प्लैंक्टन्स की तरफ जब एनर्जी जनरेट होगी, आगे जाएगी, तो इस 10,000 का केवल और केवल 10% ही यहां पर जाएगा, यहां पर केवल 10% आएगा। और इस 1000 किलो कैलोरी का 10% यानी कि 100 किलो कैलोरी फिर यहां पर आएगा, फिर इस 100 किलो कैलोरी का 10% कहां पर आएगा, यहां पर आएगा। ठीक, अब इसको आप अगर बैक की इमेज में अगर आप जाइएगा, ठीक है, बैक की इमेज में, तो यहां पर भी एनर्जी जो जनरेट होगी वो 10-10% ही एनर्जी क्या होगी, जनरेट होगी। ठीक है, तो कहने का मतलब यह हुआ कि बेसिकली लिंडमैन के नियम के अकॉर्डिंग ये चलता है, और जिसको हम लोग 10% का नियम भी कहते हैं। आपके एग्जाम में पूछा भी जाता है कई बार, ठीक है, या लिंडेमैन का नाम लेकर भी पूछा जाता है कि इनने कौन सी थ्योरी दी थी। ठीक है, तो आप पाएंगे कि इस तरीके से जो फिर हमारा जो एनर्जी का जो आपका बनेगा, क्या कहते हैं, पिरामिड, वो हमेशा क्या बनेगा, स्ट्रेट बनेगा, कभी अपोजिट हो ही नहीं सकता है। 100, 200, 300, 400, 500, 1000 कभी अपोजिट नहीं होगा। ऊर्जा हमेशा एक दिशीय होती है, सीधे चलती है। ठीक है, बस इसका क्या होता है, ऊर्जा का रूपांतरण होता रहता है। ठीक है, सन से एनर्जी आई, क्या हुआ, कहां से आई एनर्जी, सन से एनर्जी आई और इसको उत्पादकों ने लिया, फिर केमिकल एनर्जी के फॉर्म में कन्वर्ट किया, उसके बाद धीरे धीरे करके ये ऊर्जा का क्या होगा, स्थानांतरण होता रहेगा। तो ऊर्जा का पिरामिड एक ऐसा पिरामिड है जो हमेशा कैसा बनेगा, सीधा बनेगा। अब यहां पर आप लोग देख पा रहे होंगे कि ऊर्जा का पिरामिड लिंडमैन द्वारा प्रस्तावित खाद्य श्रृंखला में ऊर्जा के प्रवाह की अवधारणा पर आधारित है। ठीक है, फूड चेन में। इसके अलावा यह ऊर्जा के 10% नियम पर क्या है, आधारित है। ऊर्जा का पिरामिड सदैव सीधा बनता है, यही प्रश्न आपके एग्जाम में क्या होता है, पूछा जाता है। ठीक, तो ये आज के हमारे क्या थे, कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक थे। I hope कि आपको चीजें समझ में आई होंगी। तो संख्या का पिरामिड जो क्या होता है, उसमें क्या होगा, जो तालाब और घास का जो पिरामिड होगा वो क्या बनेगा, हमेशा सीधा बनेगा। जबकि वृक्ष का जो पिरामिड बनेगा, वृक्ष पारिस्थितिकी में जो पिरामिड बनेगा वो कैसा बनेगा, वो बनेगा आपका उल्टा। जबकि अगर हम जीव भार के पिरामिड की बात करें तो जीव भार के पिरामिड में क्या होगा, वन और घास स्थल का पिरामिड कैसा बनेगा, सीधा बनेगा, जबकि जो एक्वेटिक बॉडी का जो बायोमास का जो पिरामिड होगा वो कैसा बनेगा, आपका उल्टा बनेगा। और अगर हम ऊर्जा के पिरामिड की बात करें तो ऊर्जा का पिरामिड हमेशा कैसा बनेगा, सीधा बनेगा। तो ये कुछ एक क्या हो गए हमारे पॉइंट्स हो गए। I hope आपको लेक्चर पसंद आया होगा। अगर लेक्चर पसंद आता है तो प्लीज आप लोग शेयर कर दीजिएगा। साथ ही साथ में डेली क्लासेस आपको इसी तरीके से मिलती रहेंगे। 7, 8, 9 क्लासेस में आपके एनवायरनमेंट के इंपॉर्टेंट जो फैक्ट हैं वो क्या होंगे आपको करा दिया जाएंगे। ठीक है, I hope आपको लेक्चर पसंद आया होगा। मिलते हैं कल हम लोग एक नए लेक्चर के साथ, या जिस भी दिन आपका जो है शेड्यूल लगा होगा उस दिन हम लोग मिलेंगे और आपके लेक्चर को देखेंगे। ठीक है, चलिए फिर मेरी तरफ से आप सभी लोगों को ऑल the best है। Thank you so much, bye bye, take care.